है? हाँ। हो गया, ऑन हो गया। चश्मा नहीं हमारा ना। चलो बच्चों का नाम थोड़ा बड़ा दिख रहा है। हाँ, स्टार्ट हो गया। तो जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, NEET की डेट का आगाज और हमारी यंग टीम आपके साथ। तो बच्चों, जैसा कि हम लोगों ने बताया था कि अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार भी सबको, तो बायो की बेटा सीरीज शुरू हो गई। आज देखिए आपके बिल्कुल जोरदार एनर्जेटिक टीचर जय सिंह सर पॉलीमर लेकर आ गए। और बच्चा, जैसा कि आप लोग जानते हो कि ये सारे ऐसे चैप्टर हैं जिनसे सवाल जरूर आता है, ठीक। तो फटाफट चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और आज की जो क्लास होगी इससे आपको जरूर एक सवाल तो जरूर मिलेगा, हो सकता है दो मिल जाए। और आप सब बच्चों की राय जानना चाहते हैं कि क्या ये जो चैप्टर कराए जा रहे हैं, ये चैप्टर जो कराए जा रहे हैं बच्चों, इसका टेस्ट भी करा दिया जाए क्या? अगर आप कहेंगे तो एक टेस्ट सीरीज बिल्कुल लॉन्च कर दी जाएगी, बिल्कुल फ्रेश। दूसरी बात है बच्चों, आपकी राय एक बात में और हम वीडियो बना देंगे, एक चीज में और जानना चाहेंगे कि जो हम लोगों का फिजिक्स chemistry का टेस्ट चल रहा है, अब NEET तो बेटा आपका तय टाइम पे हो रहा है और NEET में पेपर आपको कंप्लीट देना है, तो अगर आप चाहोगे तो इस सीरीज को हम लोग पीसीबी में कन्वर्ट कर देंगे। जिन बच्चों ने फिजिक्स chemistry टेस्ट ज्वाइन किया है उनको फिर पैसा देने की कोई जरूरत नहीं है और फीस वैसे भी बहुत कम है। तो इस समय बच्चों हम लोग का जो मिशन है 1000 प्लस, उसको पूरा करने के लिए कुछ भी करेंगे हम लोग, बिल्कुल तैयार है एकदम अच्छे से। तो इसके लिए भी थोड़ा सा आप लोग राय दे दीजिएगा कि क्या जो फिजिक्स chemistry की टेस्ट सीरीज है इसको बेटा फुल लेंथ में कन्वर्ट कर दिया जाए। और पिछले 40 साल से बच्चों आप लोग, आप सबके साथ हैं हम लोग, सिलेक्शन कैसे होता है ये बहुत अच्छे से पता है, इसलिए उसकी चिंता मत करिए। इस समय बेटा थोड़ा सा स्मार्ट वर्क की जरूरत है, तो जो बच्चे क्लासरूम में उनको भी बता दें, उनका कोर्स खत्म हो जाएगा, कहीं से कोई दिक्कत की बात नहीं है, बहुत जल्दी कोर्स खत्म होगा। तो आज बेटा आ, हाँ, तो जय सिंह सर है, सर फिजिक्स का बता दीजिए। तो बच्चों हमने बायो हम लोगों ने बता दिया, शुरू हो गई क्लास, chemistry आज से शुरू होने जा रही है और बेटा फिजिक्स भी कल से शुरू होगा। और फिजिक्स को बेटा हम लोगों ने बहुत अच्छे से एनालाइज किया है, कौन कौन से चैप्टर जिनमें थियरी के सवाल ज्यादा आते हैं और कौन कौन से चैप्टर ऐसे हैं जिनसे सवाल ज्यादा पूछे गए हैं।
और एक काम बेटा और करने जा रहे हैं कि NEET 2022 में हमने देखा था कि हम लोगों ने जो पेपर 2021 में कराया था और 20 में कराया था, उससे बहुत सारे सवाल आए थे। तो <clears throat> ऐप पर एक और व्यवस्था कर देंगे खजाना की, जिसमें पेपर एक अपलोड होगा, आप पेपर देते रहिएगा। दूसरी बात बच्चों और हम लोग करने जा रहे हैं कि NEET में जितने भी दिन बचे हैं, आपका फुल लेंथ टेस्ट हमने बहुत बढ़ा दिया है और NEET तक हम लोग 30 फुल लेंथ टेस्ट कराने जा रहे हैं, 30। अब बच्चा लूट सको तो लूट लो और मेडिकल कॉलेज की दीवार को फोड़ के अंदर चले जाओ। तो बिना देर किए अब आपका आप में और जय सिंह सर में अब बीच में बाधा नहीं आएंगे। अब जय सिंह सर स्टार्ट करने जा रहे हैं। Thank you sir, thank you so much, God bless you. खूब अच्छी क्लास करिए और बच्चों को आज रटवा दीजिए। तो हम लोग का मिशन कामयाब करिए। अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का अधिकार सबको। Thank you बच्चों।
गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके प्यारे से YouTube channel newlight NEET पे। जैसा कि सर ने बताया कि हम लोगों का मिशन है अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का भी अधिकार सबको। उसी मुहिम के तहत बायोलॉजी की class NCERT line by line चल रही थी। आज chemistry का इनिशिएशन मैं कर रहा हूं और कल से फिजिक्स का शेड्यूल आपको मिल जाएगा। तो प्रॉपर फिजिक्स chemistry बायोलॉजी एक साथ चलेगी। तो मुझे उम्मीद है कि कुछ बच्चों का, जो बच्चे अभी तक पढ़ नहीं पाए थे या अभी पढ़ना चाह रहे हैं या पढ़ने की कोशिश करना चाह रहे हैं, उन सभी का कुछ ना कुछ फायदा होगा। तो एक बार स्वागत कीजिए जरा और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, फिर अपन शुरुआत करेंगे। <clears throat> ठीक है, अना good morning, Kirti, Ashish Patel, Anshuman Raza, Ayush Singh medico, Sid Verma, Sivi Dikshit, Sipra, good morning all of you. तो कैसे हैं आप लोग, एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। संदीप वर्मा, अंजलि, स्वप्निल, अंशिका, सुमन, जेसिका, शिवानी, कुलदीप, बाबा, ज्योति, टीम इंडिया, वाह क्या बात है। चैट की स्पीड थोड़ी सी बढ़ गई है तो मैं थोड़ा देख नहीं पा रहा हूं। कामदेश्वर, शशि, आयुष, गौतम, रामेश्वर, विनीत, सुल्तान। तो चलिए आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आपका दिन बहुत अच्छा होगा और क्योंकि शुरुआत बहुत अच्छी हो रही है आप लोगों की। लेकिन याद रखिएगा, अगर आप ऑनलाइन, ऑनलाइन देख रहे हैं तब तो ठीक है, अगर बाद में रिकॉर्डेड देखेंगे तो आप बिल्कुल इस लेक्चर को एकदम ध्यान से समझेंगे, पूरी रटवाने की गारंटी है, साथ ही साथ कॉन्सेप्ट को भी सीखने की कोशिश करेंगे। और ये एक ऐसा चैप्टर है जिसमें आप एक घंटा दे दो तो एक सवाल फिक्स है। बाकी ऐसे बहुत सारे chemistry में चैप्टर हैं जिनमें आप एक घंटा का टाइम दे दो ना तो एक सवाल फिक्स होते हैं। तो इसीलिए हम इनको क्या कर रहे हैं, बार बार रिवाइज करने की कोशिश करेंगे ताकि आपका आगे भी फायदा हो, ठीक है ना। तो चलिए बताइए, <clears throat> तो आप लोगों को स्लोगन दिख रहा होगा और हमारे टीम के कैप्टन डायरेक्टर आपको डॉक्टर एसपी सिंह सर का मिशन दिख रहा होगा कि अब पढ़ने का अधिकार सबको, डॉक्टर बनने का भी अधिकार सबको। इसी मुहिम के तहत हम लोग क्लास को आगे बढ़ाएंगे। तो आगे क्या है देख लेते हैं जरा। तो आगे है कुछ इस प्रकार से कि chemistry NCERT line by line polymers. क्या बात है, फोटो मेरी चेंज हो गई है तो कुछ थोड़ा अच्छा लग रहा होगा आप लोगों को। आगे भी ऐसी फोटो देखने को मिलती रहेंगी आप लोगों को। तो चलिए फिर आगे शुरू करते हैं। आगे क्या है, <clears throat> बिल्कुल आज पॉलीमर फोड़ देंगे और आज ही के बाद छोड़ देंगे, दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना।
तो आर यू रेडी गाइस? एक बार कमेंट के बॉक्स में कर, कमेंट करके बताइए। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया Komal ma'am. Kashish, Annu, Abhishek, student of RT, PZ, Osis, Anshu, Anna, Anshuman, Anshika, Priyanka, ठीक है। <clears throat> तो मुझे लग रहा है are you ready, you are ready, not are you ready. चलिए, तो जैसा कि आपको पता है पॉलीमर के बारे में, तो ध्यान से समझेंगे। मैं NCERT की हर लाइन को कवर करूंगा, लेकिन आप ये ना सोचें कि वो भी लाइन पढ़ेंगे अपन जो इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। अपन उसी लाइन पे फोकस करेंगे जो लाइन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिएगा। <clears throat> तो चैप्टर का नाम है पॉलीमर। एक क्वेश्चन फिक्स है, दो आ जाए तो आपकी किस्मत है, बात समझिएगा। एक क्वेश्चन फिक्स है, दो आ जाए तो आपकी किस्मत है। तो चलिए शुरू करते हैं पॉलीमर चैप्टर में कि क्या है इस पॉलीमर चैप्टर में। तो पॉलीमर चैप्टर में क्या है उसको समझने के लिए पहले हम इस स्लाइड को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। तो लिखा है इसमें, जरा ध्यान से समझेंगे। <clears throat> The use of polymers in the manufacture of plastic bucket, cups and saucers, children's toys, packaging bags, synthetic clothing materials, automobiles, tyres, gears, X Y Z. तो चैप्टर की शुरुआत में बोल रखा है कि पॉलीमर का यूज क्या-क्या है, ताकि हमको पता चल पाए कि जिसके बारे में हम पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं क्या उसका सच में कोई यूज है कि बस ऐसे ही पढ़ रहे हैं। क्योंकि ये जानना बहुत जरूरी है आज के जमाने में कि क्या यूज है जो चीज हम पढ़ रहे हैं। क्योंकि जब अपन कॉलेज में जाते हैं तो किसी चीज के बारे में पढ़ाई करते हैं तो सबसे पहले उसके बारे में बताया जाता है कि देखो इसका ये एप्लीकेशन होने वाला है या यूज होने वाला है। तो अपन थोड़ा सा जान लेते हैं कि यानी कि जैसे मेरे हाथ में मार्कर है, घड़ी है, ये, ये बोर्ड है, ये आपका लैपटॉप है, मोबाइल है, एक्स वाई जेड चीजें सारी लगभग लगभग पॉलीमर से मिलकर बनी होती हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> इसमें दो चीजें समझने लायक हैं कि अगर आपसे मैं कहूं कि पॉलीमर क्या चीज है तो ध्यान से समझेंगे। तो पॉलीमर एक्चुअली में दो वर्ड से मिलकर बना है। The word polymer is coined from two Greek words, poly means many and man means unit. यानी कि जो पॉलीमर वर्ड बना है अपने पास, ध्यान से समझेंगे, ये दो वर्ड से मिलके बना हुआ है, एक तो पॉली से, दूसरा मर से। पॉली का मतलब होता है बहुत ढेर सारी, मेनी जिसे मैंने कहता है बहुत ढेर सारी चीजें। मर का मतलब होता है यूनिट, यानी कि बहुत ढेर सारी यूनिट को जब हम मिला देते हैं तो पॉलीमर का निर्माण होता है। <clears throat> करण, अगर आपको इंग्लिश में क्लास करनी है तो आप बिल्कुल कनेक्ट करिए, हमारे पास बहुत सारे ऐसे टीचर हैं जो इंग्लिश टू इंग्लिश पढ़ाएंगे, लेकिन अपन देखो उन बच्चों पे ज्यादा फेवर करेंगे जो बच्चे इंग्लिश को समझते हैं, यानी कि इंग्लिश में सब्जेक्ट हो और हिंदी में एक्सप्लेनेशन हो, क्योंकि अपन ज्यादातर बच्चे जो होंगे 99% वो हिंदी बोलने वाले भाषा में होंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप मुझे समझने की कोशिश करेंगे। दूसरी लाइन जो इसमें लिखी हुई है, <clears throat> ध्यान से समझना, the term polymer is defined as very large molecules having high molecular mass 10 to the power 3 to 10 to the power 7 unified mass या AMU। याद रखिएगा, पहला सवाल अगर पूछा जाएगा तो ये पूछा जाएगा कि पॉलीमर का मतलब क्या है। पॉलीमर का मतलब है मेनी, पॉली का मतलब है मेनी, मर का मतलब है यूनिट, यानी कि मेनी यूनिट। बात समझ में आ रही है। दूसरा सवाल पूछा जाएगा कि molecular having high molecular masses, इनका मोलिकुलर मास का रेंज कितना होता है, तो वो 10 टू द पावर 3 से 10 टू द पावर 7 यानी 1000 से 1 लाख के आसपास होता है। These are also referred to as macromolecules. ध्यान से समझिएगा, इसे हम माइक्रोमोलिक्यूल्स भी कहते हैं। <clears throat> ठीक है, ठीक है, आओ कोई बात नहीं, देखते रहो जहां से हूं। तो देखो ध्यान से समझना, इसमें और दो तीन लाइनें मैं पढ़ देता हूं। Which are formed by joining of repeating structural units on a large scale, यानी पॉलीमर जो बनता है ना वो छोटी छोटे यूनिट से जुड़ के मिलता है। ध्यान से समझना, अगर मैं इसे मोनोमर मान दूं, ध्यान से समझना, इसे मोनोमर मान दूं, यानी जो ये छोटी छोटी यूनिट होती है ना, इन्हें हम मोनोमर कहते हैं। क्या कहते हैं? मोनोमर कहते हैं। और ढेर सारी छोटी छोटी यूनिट को रिपीट कर दिया जाए तो उससे अपन को पॉलीमर मिलता है। क्या मिलता है? पॉलीमर मिलता है। तो लिखा हुआ ये सब सारे थ्योरेटिकल सवाल पूछे जाते हैं कि which are formed by joining of repeating structural unit on a large scale, the repeating structural units are derived from some simple. ध्यान से समझना, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, <clears throat> ये वाली, simple and reacting molecules known as monomers. क्या बोला है कि जो रिपीटिंग स्ट्रक्चरल यूनिट है वो क्या होती है? सिंपल और रिएक्टिव। रिएक्टिव होनी चाहिए, यानी कि अगर आपसे पूछ ले मोनोमर की प्रॉपर्टी क्या है तो सिंपल होनी चाहिए और कैसी होनी चाहिए? रिएक्टिव होनी चाहिए। अगर रिएक्टिव नहीं होगी तो आपस में रिएक्ट नहीं करेगा, रिएक्ट नहीं करेगा तो पॉलीमर का निर्माण कैसे होगा? आप लोग समझ पा रहे होंगे। And are linked to each other by covalent bonds. याद रखिएगा <clears throat> कोवैलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़ते हैं। जो मोनोमर्स आपस में जुड़ते हैं वो कोवैलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़ते हैं। ध्यान रखिएगा, अगर ऑप्शन में आ जाए hydrogen bonding, dipole dipole interaction force या फिर ion dipole interaction force, covalent bond, याद रखिएगा कि मोनोमर एक दूसरे से कैसे जुड़ते हैं? कोवैलेंट बॉन्ड के थ्रू जुड़ते हैं। ठीक है, covalent. The process of formation of polymers from respective monomers is called polymerization. यानी कि मोनोमर से पॉलीमर को बनाने का जो प्रोसेस है उसे हम पॉलीमराइजेशन कहते हैं। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप सभी लोग? चलिए आगे बढ़ते हैं।
आइए आगे बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर। देखो, क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर को हम कैसे क्लासिफाई करेंगे, यानी पॉलीमर की को कितने कैटेगरी में हम क्लासिफाई करेंगे। ठीक है सुमन, <clears throat> मिल जाएगा शॉर्ट नोट्स, परेशान ना हो। बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल डलवा देंगे शेषमणि जी, आ, बिल्कुल डलवा देंगे टेलीग्राम पे, आप परेशान ना हो। जरा देखें, There are several ways of classification of polymers based on some special consideration. One of the common classification of polymers is based on source. अगर मैं कहूं कि सोर्स के बेसिस पे, ध्यान से समझना, सोर्स के बेसिस पे पॉलीमर का क्लासिफिकेशन कितने टाइप का हुआ है, तो वो तीन टाइप का हुआ है। कौन कौन से, ध्यान से समझना। सोर्स के बेसिस पे, यहां पे एक इंपॉर्टेंट लाइन है, source from which polymer is derived. Under this type of classification there are three sub categories, यानी कि सोर्स के बेसिस पे अगर हम क्लासिफिकेशन करें तो अपने को तीन प्रकार के, अ, पॉलीमर मिलेंगे, जिसमें पहला आएगा नेचुरल polymers. पहला क्या हो जाएगा, नेचुरल polymers. चलिए मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आपने बहुत एनसीईआरटी पढ़ी होगी, कमेंट करके बताइए क्या नेचुरल polymers बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हैं कि नहीं है, कमेंट करिए फटाक से। <clears throat> ठीक है कशिश शेख, अगर शाम वाले बैच का कोई बच्चा है तो अपने ग्रुप में लिंक शेयर कर दो ताकि बहुत सारे बच्चों को मिल जाए, अगर लिंक ना आया हो तो, लिंक आया हो तो कोई बात नहीं। <coughs> ध्यान से समझना, मैंने क्या पूछा है, मैंने पूछा बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है कि नहीं है। नेचुरल polymers क्या है, ध्यान से समझना। These polymers are found in plants and animals. Examples are, यानी कि ऐसे polymers जो नेचर में पाए जाते हैं, ऐसे पॉलीमर जो नेचर में पाए जाते हैं उन्हें बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है, <clears throat> उन्हें बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है, उसे हम नेचुरल पॉलीमर कहते हैं। जैसे प्रोटीन्स, सेलुलोज, स्टार्च। याद रखना पीसीएस, प्रोटीन, सेलुलोज, स्टार्च, ये जो होते हैं ना, ये बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हैं। लेकिन जो इस रेजिन और रबर हैं वो नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं। ध्यान से समझिएगा, नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर हैं। सिर्फ बायोडिग्रेडेबल कौन है? प्रोटीन, सेलुलोज, स्टार्च, और वो नॉन बायोडिग्रेडेबल में आएंगे। ध्यान से समझिएगा। और ये क्या हो गया? रेजिन्स और रबर। इनके एग्जांपल्स को कैसे याद रखोगे आप? पीसीएस डबल आर करके, पीसीएस डबल आर करके, protein, cellulose, starch, resins, rubber. क्या मेरी बात समझ में आ रही है?
ठीक है, राजपूत चौहान लिख रहे हैं, डीबा अफरीन हेलो जी, क्या जी यही करने आते हो क्या इधर? क्या मेरी बात समझ में आई आप लोगों को? <clears throat> नेचुरल polymers किसे कहेंगे? जो हमारे एनवायरनमेंट में पाया जाता है, जिसे बनाने की जरूरत नहीं है मेरे भाई। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? दूसरा है सेमी सिंथेटिक पॉलीमर, दूसरा है सेमी सिंथेटिक पॉलीमर। ये कैसे होता है? देखो एक नेचुरल पॉलीमर हमने पढ़ लिया है, अब नेचुरल पॉलीमर का जो डेरिवेटिव होगा, नेचुरल पॉलीमर का जो डेरिवेटिव होगा, यानी कि जो नेचुरल पॉलीमर को डेराइव्ड करके बनाया जाएगा, उसे हम क्या कहेंगे? सेमी सिंथेटिक कहेंगे। क्या कहेंगे? सेमी सिंथेटिक कहेंगे। अरविंद कुमार जी बहुत बढ़िया हूं मैं। यानी कि cellulose derivatives and cellulose acetate. ध्यान से समझिएगा, अगर मैं आपसे पूछूं रेयॉन किसका नाम है, याद करिए एक बार, रेयॉन किसका नाम है, कमेंट करके बताइए। सेलुलोज एसीटेट जिसे रेयॉन कहते हैं, and cellulose nitrate, cellulose xanthate. Xanthate नहीं दे रखा बट वो भी एग्जांपल में मिलता कहीं कहीं। ETC are these usual example of this sub category. यानी कि देखो सिंपल सी बातें क्या है ना, सेमी, सेमी सिंथेटिक में बस इतना याद रख लो कि जो सेलुलोज के डेरिवेटिव होंगे, जो भी आगे लगा होगा, चाहे एसीटेट लगा हो, चाहे नाइट्रेट लगा हो, चाहे जेंथेट लगा हो, ये सभी क्या कहलाएंगे मेरे भाई? सेमी सिंथेटिक पॉलीमर कहलाएंगे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? <clears throat> क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप सभी लोग? क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं दोस्तों सभी लोग? <clears throat> बिल्कुल। तो क्या आपको टाइप्स याद हो रहे हैं धीरे धीरे? चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा है सिंथेटिक पॉलीमर। देखो सिंथेटिक पॉलीमर वो सारे polymers जो आपके आसपास समाज में दिखते हैं, यानी कि जो मैनमेड द्वारा बनाए गए हैं, यानी कि ऐसा समझ लो कि जो हमने बनाए हैं अपने हिसाब से, अपनी सुविधाओं के अनुसार जो पॉलीमर हमने बनाए हैं उसे हम मैनमेड पॉलीमर कहते हैं या सिंथेटिक पॉलीमर कहते हैं। A variety of synthetic polymers as plastic. Plastic में देखो पॉलीथीन को रखा है, synthetic fibres nylon six six and synthetic rubbers Buna S. चलिए कमेंट करके बताइए पॉलीथीन का मोनोमर क्या है, और कमेंट करके बताइए नायलॉन सिक्स सिक्स का मोनोमर क्या है, और कमेंट करके बनाइए ब्यूना एस का मोनोमर क्या है। चलिए फटाक से कमेंट कीजिए, फटाक से कमेंट कीजिए। <clears throat> चलिए सोनम शर्मा का आंसर आ चुका है, कमेंट कीजिए एक बार फटाक से, फटाक से कमेंट कीजिए। अंशिका शर्मा इथीन, मोनोमर बताइए पॉलीथीन का, अगर पॉलीथीन का बता लिए हैं तो एक बार नायलॉन सिक्स सिक्स का बताइए, नायलॉन सिक्स सिक्स भी बता लिए हैं तो ब्यूना एस का बताइए, बताइए क्या होगा।
ठीक है, सोनम शर्मा ने बताया buta one comma three diene styrene, ठीक है, वेरी गुड बेटा, ब्यूना एस का। ठीक है, अंशुमान राज ने दिया है hexa methyl di amine adipic acid nylon six six, ठीक है बेटा, वेरी गुड, बहुत अच्छे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि फाइबर में जैसे नाइलॉन सिक्स सिक्स और सिंथेटिक रबर में जैसे Buna S are example of man made polymers extensively used in daily life as well as in industry. अब दूसरा क्लासिफिकेशन क्या ध्यान से समझना, पहला तो क्लासिफिकेशन सोर्स के बेस पे था, सोर्स के बेस पे क्लासिफाई किया हमने, जरा ध्यान से समझेंगे। सोर्स के बेस पे क्लासिफाई हमने किया, तो सोर्स के बेस पे क्लासिफाई जब हमने किया मेरे भाई, तो सोर्स के बेसिस पे अपने को तीन पॉलीमर मिले। कौन कौन से? एक तो नेचुरल मिले, क्या मिले? दूसरा सेमी सिंथेटिक मिला। याद कराने की मेरी जिम्मेदारी है, बस बने रहिए आप लोग, जाइएगा नहीं बिल्कुल भी। और तीसरा क्या मिला अपने को? सिंथेटिक, जिसे हम मैन मेड कहते हैं। ध्यान से समझना, इसके एग्जांपल में मैंने आप लोगों को बताया था पीसीएस डबल आर करके याद कर लो, protein, cellulose, starch, rubber, resin, जो नेचुरल में पाए जाते हैं। सेमी सिंथेटिक में मैंने कहा था कि सेलुलोज डेरिवेटिव, सेलुलोज डेरिवेटिव में एक तो सेलुलोज एसीटेट हो जाएगा, दूसरा सेलुलोज नाइट्रेट हो जाएगा, और सेलुलोज एसीटेट को हमने रेयॉन बोला था। तीसरा है अपने पास सिंथेटिक, यानी कि जितने पॉलीमर आपको याद आ रहे हैं जो सेमी सिंथेटिक और नेचुरल नहीं है मेरे भाई, वो क्या कहलाएंगे? वो सभी सिंथेटिक कहलाएंगे। जैसे पॉलीथीन एनसीईआरटी में दे रखा था, ब्यूना एस ले लो या फिर ब्यूना एस या ब्यूना एन ले लो, या फिर नायलॉन कोई भी ले लो, नायलॉन सिक्स सिक्स ले लो, नायलॉन सिक्स ले लो, नायलॉन टू सिक्स लो, ये सारे, ये सारे मेरे भाई क्या कहलाएंगे? सिंथेटिक कहलाएंगे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? <clears throat> जेसिका, मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? ठीक है, ध्यान से देखिएगा। <clears throat> Polymers can also be classified in the basis of structure, molecular force, mode of polymerization. तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्लासिफिकेशन कौन सा होगा। What are polymers, वो मैं बता चुका हूं polymers क्या है, ध्यान समझना। टाइप्स ऑफ पॉलीमराइजेशन रिएक्शन लिखा है, there are two broad types of polymerization reaction, that is addition और chain growth polymerization and condensation step growth polymerization. ध्यान से समझना, यह सवाल जरूर पूछा जाएगा कि चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन किसे कहते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। दूसरा पूछा जाएगा स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन किसे कहते हैं। चेन ग्रोथ में क्या होता है कि चेन बढ़ने लगे, अब आपने कहा सर पॉलीमर बना रहे, चेन तो सब में बढ़ रहे हैं भाई, लेकिन ध्यान रखना स्टेप ग्रोथ का मतलब है कि कोई चीज जुड़ रही है तो ब्रेकर के साथ जुड़ रही है। ब्रेकर मतलब समझ रहे हो, जैसे C H two, C H two, C H two, C O N H, C H two, C H two, C H two, C O N H, C H two, C H two, C H two, C O N H, C H two, C H two, C H two, C O N H, यानी कि एक एक स्टेप का ग्रोथ हो रहा है। ध्यान से समझना, एक एक स्टेप का ग्रोथ हो रहा है, इसीलिए कंडेंसेशन को स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन कहते हैं। जबकि आप एडिशन करते हो, जैसे पॉलीथीन बना रहे हो तो C H two, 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 यानी कि चेन का ग्रोथ हो रहा है, कोई भी ब्रेकर नहीं मिल रहा है मेरे भाई। तो क्या मेरी बात समझ पा रहे हो आप लोग? बताओ फटाक से, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? <clears throat> क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप सभी लोग? बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> लिखा है इन दिस टाइप, अब लिखा है एडिशन पॉलीमराइजेशन और चेन ग्रोथ पॉलीमराइजेशन, जरा देखते हैं। In this type of polymerization the molecules of the same monomer are different monomers added together on a large scale to form a polymer. The monomers used are unsaturated compounds, that is alkenes, alkadienes. ध्यान से नोट कर लीजिए, बहुत गजब की लाइन बता रहा हूं मेरे भाई, ध्यान से समझ लो, बहुत ही गजब की लाइन बता रहा हूं। क्या लाइन है वो जरा ध्यान से समझना कि अगर, अगर <clears throat> एडिशन पॉलीमर होगा तो कैसे पहचानोगे? बहुत गजब की लाइन है मेरे भाई, एडिशन पॉलीमर कराने के लिए क्या होना चाहिए? एल्कीन या एल्काडाइन होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एल्कीन या एल्काडाइन होना चाहिए। ये वाली लाइन बहुत अच्छे से याद कर लीजिए। अगर आपको कंडेंसेशन कराना है तो कंडेंसेशन में और एडिशन में क्या फर्क है ध्यान से समझ लो। एडिशन में क्या होता है कि मॉलिक्यूल जुड़ते जाते हैं, सिर्फ बॉन्ड टूटता है, लेकिन कंडेंसेशन में छोटे-छोटे मॉलिक्यूल जैसे पानी, N H three, S C L या फिर अल्कोहल के मॉलिक्यूल निकल जाते हैं मेरे भाई। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? कंडेंसेशन कैसे पहचानोगे? इसमें बाई फंक्शनल ग्रुप वाले कंपाउंड आएंगे, बाई फंक्शनल या ट्राई फंक्शनल, ध्यान से समझ लो, बाई फंक्शनल या ट्राई फंक्शनल ग्रुप वाले मोनोमर आएंगे। क्या आएंगे? ग्रुप वाले मोनोमर आएंगे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? <clears throat> अब मैं तुमसे पूछता हूं, ध्यान से समझना, मैं तुमसे पूछता हूं एक अलग सवाल। मैं कहता हूं कि बताओ C H two C H C, यहां पे लगा दे रहा हूं मैं, मान लो <clears throat> कोई भी ग्रुप, और लिख दिया double bond C H C H three, double bond C H two. बताओ ये कौन से पॉलीमर शो करेगा? क्या ये एडिशन पॉलीमर शो करेगा, कंडेंसेशन? कमेंट करके बताओ। गरिमा गुड मॉर्निंग।
ये कंडेंसेशन शो करेगा या फिर एडिशन शो करेगा, बताओ फटाक से। बेटा अगर डबल बॉन्ड है तो एडिशन होगा, हमेशा ध्यान रखना, क्या होगा, एडिशन होगा। लेकिन, लेकिन मैं आपसे कह दूं, <clears throat> ध्यान से समझना, मैं आपसे कह दूं कि ये NH2 है और ये CH2, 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 C double bond O, OH है, तो एक बार देख के बताओ, या फिर मैं यहां पे लगा दूं OH, CH2, ऐसे 10 कर दूं और यहां पे लगा दूं C double bond O, OH। अगर बाई फंक्शनल ग्रुप और ट्राई फंक्शनल ग्रुप आ जाए तो क्या शो करेंगे, कंडेंसेशन पॉलीमर शो करेंगे। क्या करेंगे, कंडेंसेशन पॉलीमर शो करेंगे। I think आपने मेरी बात को समझ लिया होगा। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। लिखा है the mode of polymerization leads to an increase in chain growth and chain growth can takes place through the formation of either free radical और आयनिक स्पीसीज। आयनिक वाला देखो अपने सिलेबस में नहीं, कैटायनिक और, अ, एनायनिक मैकेनिज्म, बट ठीक है फ्री रेडिकल पढ़ेंगे। However the free radical govern addition और chain growth polymerization is the most common mode. ठीक है, <clears throat> अब इसमें ध्यान से समझना। अब कई बार बच्चे कहते हैं सर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से सवाल आएंगे कि नहीं आएंगे, तो मैं बता दूं बेटा अगर एनसीईआरटी में है तो पक्का आएगा। तो मुद्दा है कि सवाल कैसे आएगा। आपको चार स्टेप देके ऑप्शन में ए बी सी डी में पूछेगा चेन इनिशिएशन स्टेप कौन सा है, या आपसे पूछेगा कि चेन टर्मिनेशन स्टेप कौन सा है, या चेन प्रोपेगेशन स्टेप कौन सा है, फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए मैकेनिज्म याद भले ना हो लेकिन स्टेप पता होना चाहिए। तो मैं आपके बताता हूं, ये वैरायटी ऑफ एल्कीन्स और dienes, their derivatives are polymerization in the presence of free radical generating initiator catalyst like benzoyl peroxide, acetyl peroxide, tertiary butyl peroxide, etc. यानी कि ध्यान से समझना, ये जो PH C double bond O, O C double bond O PH है, बेंजोयल पेरोक्साइड, ये, ये लेने पे क्या होगा, अपने पास फ्री रेडिकल जनरेट होगा, क्योंकि ये कैसा है, कैटलिस्ट है जो फ्री रेडिकल को जनरेट करता है। यानी कि अगर आपके पास मॉलिक्यूल है, फ्री रेडिकल नहीं है, तो ये फ्री रेडिकल ही टूट के फ्री रेडिकल जनरेट करता है। और कल मैंने जीओसी में, कल नहीं परसों मैंने रैपिड फायर जीओसी में बताया था, एक बात याद होगा कि अगर आपका अटैकिंग रिएजेंट फ्री रेडिकल है, क्या अगर आपका अटैकिंग रिएजेंट फ्री रेडिकल है तो रिएक्शन या मैकेनिज्म फ्री रेडिकल ही होगा। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? ठीक है, आयुष सिंह पहचानना हूं।
चलिए, उम्मीद करता हूं मेरी बात समझ पाए होंगे। For example, the polymerization of ethene to polythene consist of heating और exposing to light a mixture of ethene with a small amount of benzoyl peroxide initiator. ठीक है, अभी हम रिएक्शन देखते हैं। The processes start with the addition of phenyl free radical formed by the peroxide to the ethene double bond, thus generating a new the large free radical. This step is called chain initiating step. <clears throat> चलो ठीक है, इसको मैं पढ़ूंगा तुम समझ नहीं पाओगे, आओ मैं तुमको समझाता हूं। होता क्या है, ध्यान से समझना। चेन इनिशिएशन स्टेप किसे कहते हैं? <clears throat> यह है चेन इनिशिएटिंग स्टेप, यानी कि पहले अपने पास बेंजोइल पेरोक्साइड था, वो टूटा। ये देखो फिश हुक एरो बोलते हैं। फिश हुक एरो क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक एक इलेक्ट्रॉन जाता है, तो देखो एक इलेक्ट्रॉन उसकी तरफ, एक इलेक्ट्रॉन इसकी तरफ। हमने कहा ये कब होगा? देखो जब पेरोक्साइड की प्रेजेंस हो, हीट हो, और मैंने आपको बताया था कि ऐसे बहुत सारे फेज फेज की रिएक्शन हो, वेपर फेज की, तो वो सभी क्या बनाते हैं? फ्री रेडिकल बनाते हैं। पेरोक्साइड है तो फ्री रेडिकल बनाएगा, और ये अनस्टेबल होता है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर, एक इलेक्ट्रॉन इधर लेके यहाँ पे साथ में CO2 बना लेगा। अब अपने पास फिनाइल फ्री रेडिकल आया, ये जैसे ही जैसे ही इथीन के संपर्क में जाएगा ये क्या कर देगा? <clears throat> क्या करेगा मेरे भाई? ये इसको फ्री रेडिकल ही तोड़ देगा, इसको फ्री रेडिकल ही तोड़ेगा, यहाँ फ्री रेडिकल, यहाँ फ्री रेडिकल बनेगा, तो ये इसके साथ जुड़ के C six H five C H two C H two free radical बना लेगा। तो चेन इनिशिएशन की बोला, आप देखो ये चेन इनिशिएशन हो गया है, यानी कि अब ये चेन बढ़ाने के लिए तैयार है। ध्यान से समझना, ये चेन बढ़ाने के लिए तैयार है। तो आगे देखो क्या होगा, <clears throat> चेन प्रोपगेटिंग स्टेप क्या है ये स्टेप, यानी कि उसी को फिर से हम इथीन के साथ संपर्क करवाएं तो फिर से वो तोड़ेगा और फिर से जोड़ेगा। तो देखो प्रोपगेटिंग हो रहा है, यानी कि बढ़ रहा है। क्या चेन बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? तो चेन बढ़ने वाली स्टेप को हम चेन प्रोपगेटिंग स्टेप कहते हैं। याद रखना, सवाल पूछा जाएगा। तो चेन प्रोपगेटिंग स्टेप हो गया, और ऐसे अपन C H two, C H two, C H two, C H two करके जोड़ते रहें तो क्या आपको नहीं लग रहा कि एन टाइम्स C H two, C H two बीच में आ जाएगा? सोचो। <clears throat> उसी के साथ फिर से मैं सी एच टू की रिएक्शन करा दूं, C H two double one C H two की, तो क्या एन टाइम्स आएगा कि नहीं आएगा भाई मेरे? क्या एन टाइम्स आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल एन टाइम्स आएगा। तुमने कहा ये चलता रहेगा तो फिर तो कभी खत्म ही नहीं होगा। बिल्कुल, फ्री रेडिकल के रिएक्शन के तीन स्टेप होते हैं, एक चेन इनिशिएशन, दूसरा चेन प्रोपगेशन, तीसरा चेन टर्मिनेशन। चेन टर्मिनेशन क्या होता है कि जब चेन को हम समाप्त करते हैं। अच्छा, चेन को समाप्त कैसे कर पाएंगे मेरे भाई? <clears throat> जब दो दो फ्री रेडिकल आपस में जोड़ दें तो इधर वाला तो रुका है, उधर वाला भी रुका होगा। जैसे ध्यान से देखो, इसी चीज को हम दो बार ले लें या दो यूनिट ले लें मेरे भाई, ध्यान से समझना, तो ये और ये आपस में जुड़ जाएंगे। इधर कोई चेन है नहीं बढ़ने के लिए, इधर कोई चेन है नहीं बढ़ने के लिए, इसको फैला देते हैं। तो देखना क्या ये आपस में जो जुड़े हैं, ये, ये क्लोज हैं और इधर से ये भी क्लोज था, ये भी क्लोज था, और इसी को हम बन, इसी को अपन क्या कहते हैं, इसी को अपन ऐसे लिख सकते हैं C H two single bond C H two N, क्योंकि ये वाले काम तो क्या कर रहे हैं, रिएक्शन को कराने में मदद कर रहे हैं। <clears throat> समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? ठीक है, तो लिखा है for termination of the long chain free radical, वो मैंने बता दिया, वो सब मैंने बता दिया। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी। तो मैं आगे बढ़ता हूं थोड़ा सा। हाँ, अब ध्यान समझना। The addition polymers formed by the polymerization of a single monomeric species are known as homopolymers. यानी कि जब एक ही टाइप के, ध्यान से समझना, जब एक ही टाइप के मोनोमर्स यूज हों, लिखा नहीं है सिंगल मोनोमरिक स्पीसीज, यानी कि एक ही टाइप के अगर मोनोमर यूज हो तो होमोपॉलीमर बनता है, अगर एक से ज्यादा टाइप के पॉलीमर यूज हो तो कोपॉलीमर बनता है। For example polythene discussed above is a homopolymer, ठीक है, मान लिया हमने, क्योंकि कैसे बना था देखो, <clears throat> ये कैसे बना था, ये हमने लिया C H two double bond C H two polythene, ethene N times लिया और फिर उसी को जोड़ दिया, बन गया C H two C H two whole power N. देखो इथीन से क्या बन गया, पॉलीथीन। अब बताओ क्या एक ही टाइप का, क्या एक ही टाइप का मोनोमर यूज हुआ है कि नहीं हुआ है? अरे हुआ है कि नहीं हुआ है? ठीक है, <clears throat> चलिए आगे देखते हैं। The polymers made by addition polymerization of two different monomers are termed as copolymer. Copolymer किसे कहेंगे? जब दो टाइप का बनेगा, जैसे Buna S which is formed by polymerization of buta one comma three diene and styrene as example of copolymer formed by addition polymerization. अभी जो लाइन मैंने बोली ना वही बोल रहा कि दो टाइप के लोगों से मिलके बन रहा। देख लो, एक तो ब्यूटा वन कामा थ्री डाइइन है, दूसरा स्टायरीन है। स्टायरीन के बारे में ध्यान से देख लेना, एनसीईआरटी में पॉलीस्टायरीन के बारे में दे रखा है तो पूछ सकता है सवाल। अब सोचो <clears throat> ये डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड वाले क्या शो करेंगे? डबल बॉन्ड वाले शो करेंगे भाई एडिशन पॉलीमर। क्या शो करेंगे? एडिशन पॉलीमर। तो इसका नाम हो जाएगा ब्यूटाडाइन स्टायरीन पॉलीमर, जिसे हम ब्यूना एस कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्यूना एस कहते हैं। ठीक है, किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं मेरे भाई? कमेंट करके बताइए फटाक से, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? <clears throat> किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है मेरे भाई?
सब क्लियर है ना भाई मेरे? चलो जब सब क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक चीज बताओ, एक चीज बताओ, रबर, क्या रबर की कैटेगरी में आएगा ब्यूना एस की नहीं आएगा बताओ? <clears throat> क्या रबर की कैटेगरी में आएगा ब्यूना एन, ब्यूना एस और ब्यूना एन की नहीं आएगा? आपको एक मंत्र दे दे रहा हूं। <clears throat> ब्यूटाडाइन के जितने भी डेरिवेटिव होंगे वो किसी के साथ मिलके अगर पॉलीमर बना रहे हैं, कान खोल के सुन लेना, तो वो सभी पॉलीमर क्या कहलाएंगे? रबर की कैटेगरी में आएंगे। किसकी कैटेगरी में आएंगे? सिंथेटिक रबर की कैटेगरी में आएंगे। ऐसा मैं नहीं बोलना, ऐसा एनसीईआरटी में लिखा, अभी आगे मैं पढ़ाऊंगा, आपने शायद पढ़ा नहीं होगा, आपने शायद ये पढ़ा नहीं होगा, इसलिए मैं बता रहा हूं, ध्यान से समझना। एनसीईआरटी खोल के रख लो अपने पास, नहीं रखे हो तो देख लो। बिल्कुल अभिषेक लेंगे, सर से बात कर लीजिए। <clears throat> Polythene, some important addition polymer. देखो पॉलीथीन दो कैटेगरी में डिवाइड होगा, एक तो लो डेंसिटी पॉलीथीन और एक तो high density polythene. Very important, आपसे पूछा जाएगा ये सवाल। पॉलीथीन्स आर लीनियर और slightly branched long chain molecules. These are capable are of repeatedly softening and heating and hardening and cooling and they're thus thermoplastic polymer. यानी कि बहुत सारी प्रॉपर्टी दे रखी है कि पॉलीथीन किस कैटेगरी में आएगा, थर्मोप्लास्टिक होता है। थर्मोप्लास्टिक की एक टेंडेंसी होती है बेटा कि इसको हीट करके आप ठंडा करोगे तो ये क्या हो जाएगा, टाइट हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा। और अगर इसको चाहो तो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में बदल सकते हो, यानी कि मोल्ड कर सकते हो। तो वही सब बातें लिखी हुई हैं। There are two types of polythene as given below. <clears throat> Repeat again लिखा है बेटा, लिखा, लिखा क्या है ध्यान समझना। <clears throat> पहले ये सॉफ्ट होते हैं, कैसे सॉफ्ट होते हैं, लेकिन जब इसको हीट कर देते हैं तो हीट करने पे क्या हो जाता है, ये पिघल जाएगा। हीट करने पे पिघल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, लेकिन जब कूल करोगे तो हार्ड हो जाएगा। इसे हम थर्मोप्लास्टिक की कैटेगरी में रखते हैं, जिनके बीच, जिनके बीच क्या हम बोल सकते हैं, उसको मोल्ड कर सकते हैं। जैसे आपके पास बाथरूम में टब होता है तो टब को मोल्ड करके आप ढेर सारे बाल्टी बना सकते हो, मग बना सकते हो जिससे आप नहाते हो, ठीक है ना, ठीक है। थर्मोप्लास्टिक कैन बी रीयूज्ड, सही बात बोला आपने, मोल्ड करके फिर से बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो लो डेंसिटी पॉलीथीन क्या है, जरा ध्यान समझें। It is obtained by the polymerization of ethene under the high pressure of 100 से 200 एटमॉस्फेयर। ध्यान से समझ लो बेटा, नाम लो डेंसिटी है लेकिन प्रेशर हाई रहेगा। पहचानना कैसे है? अगर लो डेंसिटी का पॉलिथीन है तो हाई प्रेशर लेते हैं, लो डेंसिटी के पॉलिथीन में हाई प्रेशर लेते हैं और हाई डेंसिटी के पॉलिथीन में लो प्रेशर लेते हैं। ये बात हमेशा याद रख लेना, इनवर्स होता है। तो it is obtain the polymerization of ethene under high pressure of 100 से 200 एटमॉस्फेयर एट द टेम्परेचर 350 टू 570 केल्विन, लगभग नॉर्मल है, in the presence of traces of dioxygen और ए पेरोक्साइड इनिशिएटर, यानी कि O2 या R2O2 की प्रेजेंस में होगा, जो एक इनिशिएटर का काम करेगा, यानी कि कैटालिस्ट का काम करेगा। किसका काम करेगा? चेन बनाने के लिए। क्या बनाने के लिए? चेन बनाने के लिए। The low density polythene is obtained through the free radical addition, अभी हमने पढ़ा है, एंड हाइड्रोजन एटम एब्स्ट्रैक्शन। ठीक है, हाइड्रोजन एटम को निकालते फिर उसी यूनिट को जोड़ते हुए जाते हैं। It has highly branched structure, these polymers have straight chain structure with some branches as so below. यानी कि <clears throat> यानी कि इसका चेन कैसा होता है, ये कह रहा है कि अगर ये पॉलिथीन चल रहा है ऐसे तो इसमें हाईली ब्रांच होता है, यानी कि ये कैसे होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं। ये कैसे होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं मेरे भाई। ये कैसे होते हैं, ब्रांच्ड होते हैं मेरे भाई। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये हाईली ब्रांच्ड होते हैं, लिखा हुआ है। It has highly branch structure. कैसा है? हाईली ब्रांच स्ट्रक्चर है और हाई प्रेशर के अंडर बनाया जाता है। इनिशिएटर क्या लेते हैं? डाई ऑक्सीजन या पेरोक्साइड इनिशिएटर के यूज, रूप में यूज करते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? <clears throat> ठीक है, जैसे क्या गौतम ने लिखा soft on heating and hard on cooling. बिल्कुल बिल्कुल, जैसे आपके घर में पॉलिथीन नहीं है, पॉलिथीन को जला लो, देखो कितना सॉफ्ट हो जाता है, फिर छोड़ दो तो देखो कितना हार्ड हो जाता है। ठीक है, चल आगे बढ़े। Low density polythene is chemically inert and tough but flexible and poor conductor of electricity. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पिछली बार जब मैं सवाल करवाने आया था आप लोगों ने गलत करवा दिया था शायद। देखना, पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, यानी कि बहुत पुअर है। कैसा है? बहुत पुअर, यानी कि इसे हम यूज कर सकते हैं in the insulation of electricity carrying wires and manufacture of squeeze bottle, toys and flexible pipes. इनका यूज क्या है? अगर हम वायर पे भी लगा सकते हैं, वायर मतलब समझ रहे हो ना, इलेक्ट्रिसिटी वायर पे लगा सकते हैं। और क्या कर सकते हैं, स्क्वीज बॉटल, जो बच्चों के लिए बॉटल बनाई जाती है उसमें यूज कर सकते हैं, खिलौनों में, और फ्लेक्सिबल पाइप्स में। फ्लेक्सिबल पाइप मतलब समझ रहे हैं, वो जो अपने घर मोटर में फव्वारे के लिए अपन पाइप नहीं लगाते, ऐसे गोल गोल मोड़ के रखते हैं, ऐसे दबा के। आप लोग कभी कभी खेती बाड़ी की हो, पता नहीं की है कि नहीं की है, मुझे पता नहीं, लेकिन कभी खेती बाड़ी की हो तो पता चलेगा आपको। <clears throat> हाँ हजार में ही बोला था भाई, सौ नहीं बोला था मैंने। <clears throat> क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप सभी लोग? चलिए एक बार कमेंट करके बताइए कि लो डेंसिटी पॉलीथीन, ध्यान से एक बार कमेंट करके बताइए, low density polythene, low density polythene कैसे बनता है, प्रेशर क्या है, तब हार्ड हाई डेंसिटी पॉलीथीन पे चलेंगे। अरे कमेंट करिए भाई फटाक से। <clears throat> ठीक है, एकलव्य देखो गर्दा है तो थोड़ा ध्यान से देखना। ठीक है, हाई प्रेशर पे, ठीक है, हाई डेंसिटी पॉलीथीन है तो लो प्रेशर होगा, ध्यान से समझना। High density polythene it is formed when addition polymerization of ethene takes place in a hydrocarbon solvent in the presence of a catalyst such as trimethyl aluminum and titanium chloride. यानी कि देखो भैया बाबू इधर देखो, अगर C H two double bond C H two की रिएक्शन अगर हम करवा रहे हैं जिगलर नाटा, जिगलर नाटा को कैसे लिखूँगा मैं, E T three A L plus T I C L four की प्रेजेंस में, और टेम्परेचर ले रहे हैं 333 से 343 केल्विन, प्रेशर बहुत कम लेते हैं, प्रेशर इसमें 6 से 7 एटीएम लेते हैं, तो अपने को हाई डेंसिटी पॉलीथीन मिलेगा। क्या मिलेगा? हाई डेंसिटी पॉलीथीन मिलेगा। जिगलर नाटा कैटालिस्ट, कान खोल के सुन लो, याद कर लो, सवाल पूछा जाएगा। जिगलर नाटा कैटालिस्ट किसमें यूज किया जाता है? इथीन से हाई डेंसिटी पॉलीथीन बनाने में, इथीन से हाई डेंसिटी पॉलीथीन बनाने में। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं? <clears throat> बिल्कुल। Ziegler Natta catalyst at a temperature of 303 kelvin and under a pressure 6 से 7 atmosphere. High density polythene thus produced consists of linear molecule as shown below and has a high density due to close packing. Such polymers are also called linear polymers. ध्यान से समझना, इसे लीनियर polymers बोलेंगे, लो डेंसिटी वाले को ब्रांच पॉलीमर बोलेंगे। ध्यान से सुनना, लीनियर पॉलीमर इसे बोल रहे हैं हाई डेंसिटी पॉलीमर को, लेकिन लो डेंसिटी पॉलीथीन को क्या बोलेंगे? लो डेंसिटी पॉलीथीन को क्या बोलेंगे? ब्रांच्ड बोलेंगे। लीनियर क्यों बोल रहे हैं? देखो लीनियर है जिसमें कोई ब्रांचिंग नहीं है। High density polymers are also chemically inert and more tough and hard, यानी कि जो लो डेंसिटी पॉलीथीन है उससे ज्यादा टफ और हार्ड होते हैं। It is use manufacturing bucket, Dustbin, bottles, pipes, ETC. इनका यूज क्या कैसे करते हैं? Buckets, dustbin, bottles, pipes, ETC. अब ध्यान से समझना, इन्हें हाई डेंसिटी क्यों कहते हैं? देखो बेटा, अगर इनमें कोई ब्रांचिंग नहीं है, सुनना, अगर इनमें कोई ब्रांचिंग नहीं है तो क्या इसको हम दबा के इसकी डेंसिटी बढ़ा सकते हैं, बीच में वॉल्यूम कम कर सकते हैं ना। लेकिन अगर सोचो, सोचो इनमें ब्रांचिंग है, अगर इनमें ब्रांचिंग है मेरे भाई, तो इनको हम कितना भी दबा लें लेकिन इनके बीच में वॉल्यूम ज्यादा रहेगा, इसीलिए डेंसिटी होता है मास बाई वॉल्यूम। ब्रांच वाले में वॉल्यूम ज्यादा होगा तो डेंसिटी कम हो जाएगी, इसीलिए उसको लो डेंसिटी बोलते हैं, इसको हाई डेंसिटी बोलते हैं। क्या आपको, बहुत बहुत शुक्रिया स्वप्निल सर, तो क्या आप लोगों को ये बात समझ में आई कि हाई डेंसिटी और लो डेंसिटी पॉलीथीन में क्या डिफरेंस है? क्यों लो डेंसिटी बोलते हैं, क्यों हाई डेंसिटी बोलते हैं? ब्रांचेज बढ़ने की वजह से डेंसिटी कम हो जाता है और लीनियर होने की वजह से डेंसिटी बढ़ जाता है। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा है, ये सभी एडिशन पॉलीमर के एग्जांपल चल रहे हैं। तीसरा है पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिन, टेफ्लॉन, बहुत खूबसूरत नाम है टेफ्लॉन। तो क्या होता है इसमें देख लें। Teflon is manufactured by heating tetrafluoroethene with a free radical और परसल्फेट कैटलिस्ट। परसल्फेट कैटलिस्ट, देखो कुछ भी लो ना, बस अपने को क्या होना चाहिए यार, देखो परऑक्साइड लिंकेज मिलनी चाहिए। इसमें भी देखो परसल्फेट कैटलिस्ट में भी मिलेगा और फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के साथ करेगा हाई प्रेशर पे। It is chemically inert and resistant to attack by corrosive reagent. Corrosive reagent का मतलब समझ रहे हो, यानी कि जो बहुत ज्यादा उत्तेजित हो रिएक्शन करने के लिए। It is used in making oil seals and gasket and also used for non stick surface coated utensil. Last वाला बहुत ज्यादा यूजफुल है, non stick surface coated utensil. वो जो ब्लैक ब्लैक अपन अब नए जमाने में खरीदते हैं तवा वगैरह कुकर वगैरह, जो ब्लैक कवर की कवरिंग नहीं होती है, ठीक है, ठीक है, आओ। तो स्टिक कोटेड यूटेंसिल जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसमें हम यूज करते हैं किसको, टेफ्लॉन को। देख लो कैसे बनता है, देखो C double bond C F F F F. होता क्या है कि जब हम लिखते हैं दूसरा unit C double bond F F F F, अगर मैं इसको तोड़ दूं, इसको भी तोड़ दूं, तो क्या यहाँ पे जोड़ दूंगा, ये फ्री हो जाएगा, ये फ्री हो जाएगा, और इसी यूनिट को बार बार चलाता रहूं तो क्या मिल जाएगा, C F two, C F two, C F two, C F two N. तो उसी को हम बोलेंगे टेफ्लॉन। क्या बोलेंगे, टेफ्लॉन। ये वाली लाइन बहुत यूज रख, बहुत याद रखिएगा। It is used in making oil seals.
ऑयल की सील बनाने में यूज होता है, गैस्केट में यूज होता है। Also use for non stick surface. Non stick surface पे जो कोट कोटेड करते हैं ना बर्तनों में, उसके लिए यूज होता है। टेट्राफ्लोरोइथीन और कैटालिस्ट की प्रेजेंट में होगा, टेफ्लॉन बनाएगा। <clears throat> चलो बस इतना ही याद रखना। Polyacrylonitrile, the addition polymerization of acrylonitrile in presence of a peroxide catalyst lead to the formation of polyacrylonitrile. होता क्या है, CH2 double bond CH CN और हमने लिख लिया प्लस में CH2 double bond CH CN। ध्यान समझना, एक बॉन्ड यहां से तोड़ दिया, एक बॉन्ड यहां से तोड़ दिया, तोड़ दिया तो फ्री रेडिकल, ये देखो फ्री, ये देखो जोड़ दिया और इधर देखो छोड़ दिया, ये देखो CH2 single bond CH CN, CH2 single bond CH CN, ये रिपीट हो रहा है, इसे ही हम कहते हैं पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल और इसे कहते हैं एक्राइलोनाइट्राइल। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? गुड मॉर्निंग जिज्ञासा, क्या मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? Polyacrylonitrile is used as a substitute for wool in making, making commercial fibers as Orlon और एक्राइलिन। ध्यान से समझना, ये NEET 2022 में आया हुआ सवाल है कि पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल को किसके सब्स्टिट्यूट के लिए यूज करते हैं? ऊल। ऊल मतलब समझ रहे ऊन, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? ऊन मतलब समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? समझ रहे हो। <clears throat> Polyacrylonitrile is used as a substitute for wool in making commercial fibres, Orlon और एक्राइलिन बनाने में भी यूज होता है। तो ये बातें आप याद रखिए, इससे ज्यादा जानने की जरूरत नहीं है। पूछा है C H two C H C six C, C six H five N homopolymer है या कोपॉलीमर? तो बेटा ध्यान से समझ लेते हैं कि लिखा है C H two C H C N और एन बार लिखा है, एन बार नहीं सी सिक्स एच फाइव लिखा है। देखो एन बार लिखा है यानी कि यहाँ पे बीच में क्या रहा होगा, डबल बॉन्ड रहा होगा। अरे भाई डबल बॉन्ड रहा होगा तभी तो ये हटेगा। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग स्टाइरीन बोलते हैं। <clears throat> क्या बोलते हैं, स्टाइरीन। और एक ही टाइप की यूनिट से जुड़ा होगा, तो यानी कि it is a homopolymer and the monomer which is obtained is styrene. क्या बोला, स्टाइरीन। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? <clears throat> कमेंट करिए भाई फटाक से। ये वो जनता है जो कमेंट नहीं करती, सिर्फ देखती। <clears throat> आओ ध्यान से देखते हैं। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन और step growth polymerization. Chain growth polymerization किसे बोला था मैंने? एडिशन पॉलीमर को। किसको बोला था? एडिशन पॉलीमर को बोला था। अंशुमान राज NEET फाइटर कहना है स्पीड इंक्रीज करिए सर। क्या सिर्फ लाइन बाय लाइन पढ़ दें क्या? This type of polymerization generally involves a repeated condensation reaction between two bifunctional. बता चुका हूं पहले ही मैं, टू बाई फंक्शनल या ट्राई फंक्शनल मोनोमरिक यूनिट्स होंगे तभी ये कंडेंसेशन रिएक्शन होगा। The loss of सब simple molecules, water, alcohol, HCl, HCl, hydrogen chloride, etc, and lead to the formation of high molecular mass condensation polymer. दो बातें याद रख लो, क्या? मोनो, अ, मोनो कह रहा हूं, बाई फंक्शनल ग्रुप या ट्राई फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए, ठीक है, और साथ में कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल निकलने चाहिए, तभी तो कंडेंस होगा ना भाई। कंडेंसेशन, कंडेंसेशन तभी तो निकलेगा ना। कंडेंसेशन का मतलब है निकल जाना, किसी चीज का निकल जाना। और ध्यान से सुनना, जब दो अलग-अलग बाई फंक्शनल ग्रुप आएंगे ना, तो फंक्शनल ग्रुप को जोड़ने के लिए मेरे भाई डबल बॉन्ड तो है नहीं, तो किसी ना किसी ग्रुप को निकालना पड़ेगा। जैसे <clears throat> जैसे इसमें समझाऊंगा अभी। In these reaction the products of each step is again a bifunctional species and the sequence of condensation goes on since each step, इन सब पे ध्यान नहीं देना है, produces a distinct functionalized species and is independent of each other, इस पे भी ध्यान नहीं देना है। This process is also called as step growth polymerization. Step growth polymerization मैंने आपको बताया क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जाने के बाद एक एक पर्टिकुलर यूनिट को जोड़ता है। जैसे हमने कहा कि C H two, C H two, C double bond O, C H two, C H two, C H two, C double bond O, यानी कि एक एक स्टेप का ग्रोथ कर रहा है, एक स्टेप, दो स्टेप, तीन स्टेप, चार स्टेप। समझ गए मेरी बात। द फॉर्मेशन ऑफ टेरिलीन और डेक्रॉन, ध्यान समझना, टेरिलीन और डेक्रॉन एक ही नाम है, टेरिलीन और डेक्रॉन एक ही नाम। By the interaction of ethylene glycol and the terephthalic acid, terephthalic acid भी बोलते हैं लोग, terephthalic acid is an example of this type of polymerization. पहली बात क्या याद रखना है आपको, अगर कोई आपसे पूछ ले कि टेरिलीन या डेक्रॉन कैसे बनता है मेरे भाई, टेरिलीन या डेक्रॉन कैसे बनता है, <clears throat> तो वो कैसे बनेगा, जब इथाइलिन ग्लाइकॉल मिलेगा और साथ में टरथैलिक एसिड मिलेगी, तो कैसे बनता है ये जरा मैं आपको समझा दूं।
पेज लेके समझा दूं, यहीं पे समझा देता हूं। होता क्या है कि ये वाला OH, जैसे मैंने लिखा C H two, C H two, O H, इधर भी मैंने लिख दिया OH, अब साथ में लिखूंगा O H C double one O C double one O H plus O H C H two C H two O H. होगा क्या, ध्यान से समझना, होगा क्या कि आ, ये कलर ले लेता, यहां से H और यहां से OH, ध्यान समझना क्या बोला मैंने, यहां से H नहीं, यहां से H ले लो, यहां से OH, यहां से H और यहां से OH, अल्कोहल का H और इसका OH निकल जाएगा, यहां से भी H और OH निकल जाएगा। तो सोचो क्या यहां पे एस्टर लिंकेज आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल, यहां पे देखो क्या एस्टर लिंकेज आएगा कि नहीं आएगा? C डबल बॉन्ड O के बगल O, यानी कि आपको ऐसा दिखेगा, ऐसा C H two C H two O C double bond O और ऐसा करके फिर C double bond O O C H two C H two O. यानी कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाली यूनिट बहुत रिपीट कर रही है। कौन सी? ये वाली यूनिट रिपीट कर रही है बार बार, और इसी को हम क्या बोलेंगे? डेक्रॉन या टेरिलीन बोलेंगे, जिसमें, जिसमें कौन सा लिंक पाया जाएगा? कौन सा लिंक पाया जाएगा? एस्टर लिंकेज पाया जाएगा। कौन सा लिंक पाया जाएगा मेरे भाई? एस्टर लिंकेज पाया जाएगा। कौन सा लिंक पाया जाएगा इसमें? एस्टर लिंकेज पाया जाएगा, इसीलिए इसको पॉलीएस्टर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पॉलीएस्टर भी बोलते हैं। जिसमें एमाइड लिंकेज पाया जाएगा मेरे भाई, उसे पॉलीएमाइड बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पॉलीएमाइड बोलेंगे। चलें भाई आगे बढ़ें। चलो, पहला है polyamide. These polymer possessing amide linkage are important examples of synthetic fibers are termed as nylons. ठीक है। The general method of preparation consist of the condensation. ध्यान समझ लें, एक गान की बात और बता देता हूं। अगर आपको नाइलॉन दिखे मेरे भाई, तो नाइलॉन में याद रखना, नाइलॉन में एमाइड लिंकेज होता है। क्या होता है? एमाइड लिंकेज होता है। क्या होता है? एमाइड लिंकेज होता है। Condensation polymerization of diamines with dicarboxylic acid और condensation of amino acid और their lactams. ध्यान से सुन लो, देखो एमाइड बनाना है तो एक तरफ NH2 होना चाहिए, एक तरफ COH होना चाहिए, इसीलिए इनको एमिनो एसिड भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें एमीन भी होगा और एसिड भी होगा। तो एक तरफ NH2 एक तरफ COH होगा, NH2 से H निकल जाएगा मेरे भाई और COH से OH निकल जाएगा, यानी कि H2O निकल जाएगा, तो एमाइड का निर्माण करेगा। जैसे नाइलॉन 6,6, <clears throat> ध्यान से समझें, it is the prepared by the condensation polymerization of hexamethyl diamine with adipic acid under high pressure and high temperature. अच्छा जरा आगे बढ़ते हैं, कैसे बनाया देखना। पहली बात पहचानने का तरीका क्या है, अगर नाइलॉन 6,6 लिखा है तो पहली बात एमाइड होना चाहिए, देखो एमाइड लिंकेज है, और दोनों तरफ कार्बन की संख्या 6-6 होनी चाहिए। देखो 6 कार्बन इधर भी हैं और 6 कार्बन इधर भी हैं, इसीलिए हम इसको नाइलॉन 6,6 बोल रहे हैं। नाइलॉन इसलिए बोल रहे हैं मेरे भाई क्योंकि किसमें एमाइड लिंकेज है, और 6,6 इसलिए बोल रहे हैं मेरे भाई क्योंकि 6-6 कार्बन है। होता कैसे, ध्यान से देखना। हमने लिखा C double bond O O H C H two चार बार C double bond O O H, और साथ में हमने लिख लिया N H two C H two six N H two. ऐसे बार बार यूनिट जोड़ते जाएंगे, plus C O O H C H two four C O O H. मैं ज्यादा नहीं लिखना चाह रहा हूं। अब देखना होगा क्या, यहां से क्या होगा, एच और यहां से ओ एच निकल जाएगा और यहां से ओ एच निकल जाएगा। तो मैं ऐसे लिख दे रहा हूं C double bond O C H two four C double bond O N H C H two six N H C double bond O, sorry C double bond O, फिर लिखेंगे C H two four C double bond O, और यहां से ओ एच निकल जाएगा। तो इसको मैं फ्री कर देता हूं। देखो अगर आप इसको देखोगे तो क्या एन एच के बाद, एन एच के बाद C H two six, N H के बाद सी एच टू सिक्स, फिर N H C O C two S six C double bond O repeat कर रहा है, या फिर आप यहां से ले लो, ये भी रिपीट कर रहा है, तो उसी को हमने क्या बोला है, नाइलॉन 6,6 बोला। तो कैसे बना, क्या मेरी बात समझ पाए आप? हाँ बोलते तो हैं सुमान, लेकिन अपने सिलेबस में नहीं है, इसलिए वो सब नाम नहीं याद रखने, बाकी आप देख लीजिएगा कहां से बोल रहे हैं। तीसरा, ध्यान सुनना। Nylon six six is fibre forming solid, it possesses high tensile. देखो फाइबर और बार बार थर्मोप्लास्टिक कारण मैं अभी खत्म कर देता हूं। मोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बेसिस पे आप देखोगे, मोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के बेसिस पे देखोगे तो थर्मोसेटिंग आता है, फिर फाइबर आता है, फिर थर्मोप्लास्टिक आता है, फिर इलास्टोमर आता है। इसको फाइबर की कैटेगरी में रखा जाता है। फाइबर की कैटेगरी में किसको रखते हैं? पॉलीएस्टर और पॉलीएमाइड को रखते हैं। थर्मोसेटिंग की कैटेगरी में किसको रखते हैं? रेजिन्स को रखते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? चलो ठीक है, अगर इतनी बात समझ में आ रही है तो फिर आगे बढ़ते हैं। लिखा nylon six is fibre forming solid, it possesses high tensile strength, ठीक है। This characteristic can be attributed to the strong intermolecular forces, ठीक है, स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस जैसे hydrogen bonding. These strong forces also lead to the close packing of chains and thus impart crystalline nature, ठीक है। यानी कि जो अपन यूनिट बना रहे हैं उनके बीच में भी क्या हो रही है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग या फिर डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शन फोर्स, इस टाइप की चीजें लगती हैं। क्या यूज है? Nylon six is used in making sheets, bristle for brushes, brush में जो यूज किया जाता है bristle, and the textile industry, and textile industry में यूज किया जाता है। क्या मेरी इतनी बात समझ पाए कि नहीं आए? क्या मेरी इतनी बात समझ पाए कि नहीं आए? बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को अगर आपको ये बातें समझ में आ रही हैं। <clears throat> लिखा it is obtained by the heating caprolactam with water at a high temperature. होता क्या है, कैप्रोलैक्टम ऐसे लिख लेते हैं, सी डबल बॉन्ड ओ, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक। अब इसमें जब हम पानी डालते हैं, इसको हटा दो, इसमें जब हम पानी डालते हैं तो ये टूट जाता, पता कैसे हो जाता है, एन एच टू यहां से टूटता है, इसको एच उसको एच, और लिख देते हैं सी एच टू, एक दो तीन चार पांच, C H two five, C double bond O H. अब होता क्या है, ऐसे ढेर सारी यूनिट आएंगी तो ये क्या हो जाएगा भाई, इधर भी हो जाएगा N H two, C H two five, C double bond O H, और देखो यहां से निकाल दो तो C double bond O N H बनेगा, और C H two five C, C H two five C, यानी कि छह कार्बन, इसलिए नायलॉन सिक्स बोल रहा है। आगे चित्र इसका दिया होगा, देखो पानी से रिएक्शन करा दें तो ये H plus इधर जाएगा, OH माइनस इधर जाएगा, इधर एमीन, इधर कार्बोक्सिलिक एसिड, ऐसे ढेर सारी यूनिट जुड़ती जाएंगी। देखो कार्बन छह आ जाएगा और एक एमाइड लिंकेज आएगा, इधर भी यही होगा ना, C double bond O C two H five, तो इसे क्या बोलेंगे, किसमें एमाइड लिंकेज है, ये नायलॉन सिक्स है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है?
टेक्सटाइल एक बार गूगल पे सर्च कर लो, आपको बहुत डिटेल में चीजें पता चल जाएंगी कि क्या है textile. Nylon 6 is use for the manufactured of tyre cords, fabrics and ropes. जब कभी आपको लगे कि ये वर्ड समझ में नहीं आ रहा कि एक्चुअली में क्या है, जैसे मैं कोई वर्ड बोल दूं, जैसे मैं बोल दूं पजामा, अब आपने जीवन में पजामा नहीं देखा, सुना है, देखा है तो कैसे समझ पाओगे, लेकिन जिन्होंने सुना है देखा है वो अच्छे से समझ जाएंगे। तो nylon 6 is use for the manufacture of tyre cords, fabric और रोप। रस्सियां, रस्सियां माने नायलॉन की रस्सियां आपने देखी होंगी, बहुत चमकीली होती हैं और बहुत ज्यादा, आ, मतलब स्मूथनिंग होती है उन रस्सियों में, आपने देखा होगा बहुत अच्छे से, देखा कि नहीं देखा? चलिए आगे बढ़ते हैं। Polyester, these are the polycondensation products of dicarboxylic acid and diols. Dacron और terylene is the best known, अभी पढ़ा चुका हूं, example of polyester. It is manufactured by heating a mixture of ethylene glycol and terephthalic acid 420, the presence of zinc acetate, antimony trioxide catalyst. तो अगर आपको याद रखना पॉलीएस्टर में डेक्रॉन टेरिलीन बनाने के लिए क्या यूज करते हैं, जो जिंक एसीटेट यूज करते हैं, zinc C S three C O O whole twice, zinc acetate साथ में antimony trioxide S B two O three, antimony यही होता ना, इसको यूज किया जाता है। तो कभी आपसे पूछ सकता है, NCERT में लिखा है तो इसके बारे में भी आप याद कर लें। हाँ वही पजामा वही। As per the reaction given earlier, Dacron fibers is, uh, crease resistant and is used in blending with cotton and wool fibers. इनको हम कॉटन और वूल्स के फाइबर्स में यूज करते हैं, and also as glass, uh, reinforcing materials in safety helmets etc. तो इसका बहुत सारा यूज है, जो यूज लिखा हुआ मेनली ये बता रहा है कि with cotton and wool fibres, also, uh, glass reinforcing में यूज किया जाता है, सेफ्टी हेलमेट्स में यूज किया जाता है। तो एक नई चीज हमने सीखी है कि किसकी प्रेजेंस में किया जाता है, तो जिंक एसीटेट और एंटीमनी ट्राइऑक्साइड कैटलिस्ट के प्रेजेंस में किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इसमें सीखने लायक, ठीक है। तीसरा आ गया अपने पास फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड पॉलीमर या रेजिन बोलते हैं, बैकेलाइट भी बोला जाता है। होता क्या है ध्यान से समझें, ये एक्चुअली में, अ, ये आते हैं जैसे एक लीनियर हो गया, एक ब्रांच पॉलीमर हो गया, एक बहुत ज्यादा ब्रांच पॉलीमर। चलिए क्लासिफिकेशन ऑफ स्ट्रक्चर के बेस में कितने प्रकार के पॉलीमर होते हैं जरा कमेंट करके बताइए। क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर, बताइए कितने टाइप के होते हैं? तो phenol formaldehyde polymers are the oldest synthetic polymers. These are obtained by the condensation reaction of phenol with formaldehyde in the presence of either an acid or base catalyst. इसकी खूबसूरत बात है कि आप चाहे H plus की प्रेजेंस में कराओ चाहे बेस की प्रेजेंस में। तीन नाम तो लिख दो बेटा, गौरव सिंह, पटेल, श्रीजल, डॉक्टर ग्रे, नाम तो लिख दो बेटा क्या है, ठीक है। The reaction start with the initial formation of ortho और para hydroxy methyl, methyl phenol derivatives which further react with phenol to form compounds having rings joined to each other through CH2 groups. The initial pro, uh, products could be a linear product novolac used in print. तो नोवेलैक कैसे बनता है, उसका यूज क्या है, पेंट में यूज है, बिल्कुल चेन ब्रांच क्रॉस लिंक्ड। तो ये होते हैं क्रॉस लिंक्ड। ये कैसे होते हैं, क्रॉस लिंक्ड होते हैं। और ध्यान से समझते हैं नोवोलैक कैसे बनता है। जब हम फिनॉल की रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड से कराते हैं H C double bond O H, तो होता क्या है, अपने को ये चीजें मिलती हैं, या तो एक बार सी एच टू ओ एच जुड़ जाए, या आर्थो और पैरा पे जुड़ जाए, या दोनों आर्थो और पैरा पे जुड़ जाए, ठीक है। फिर लिखा है the initial product could be linear product novolac, यानी कि अगर हम एन टाइम्स आर्थो वाले को ले लें इसको और उसकी रिएक्शन फर्दर कराते जाएँ तो देखना यहाँ से H निकलेगा और ये जुड़ता चला जाएगा, सी एच टू ये सी एच टू ये सी एच टू ये सी एच टू, और ये जो बनेगा उसका नाम है नोवोलैक। क्या नाम है? नोवोलैक नाम है। नोवोलैक नाम क्या है कि इसका यूज कहाँ होता है, पेंट में यूज होता है। आपने बहुत सारा वो एग्जांपल, एग्जांपल कह रहा हूं, एड देखा होगा हम पिक्चरों में, देखा कि नहीं देखा? एड देखा कि नहीं देखा भाई नोवोलैक का? तो नोवोलैक किसमें यूज होता है? पेंट इंडस्ट्री में यूज होता है। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। Novolac on heating, novolac on heating with formaldehyde undergoes cross linking to form an infusible solid mass called bakelite. यानी कह रहा है कि ये नोवोलैक को अगर तुम फिर से फॉर्मेल्डिहाइड के साथ हीट कर दो तो वो क्रॉस लिंक्ड हो जाता है फॉर्म एन इनफ्यूजिबल सॉलिड, बहुत तगड़ा वाला सॉलिड जिसे हम बैकेलाइट कहते हैं। इट इज थर्मोसेटिंग पॉलीमर, क्या बात है, which can not be reused और remould. Thus Bakelite is formed by cross linking और linear branch of the polymers novolac. Bakelite is used for making comb, कंघी, फोनोग्राफ में रिकॉर्ड्स, फोनोग्राफ रिकॉर्ड्स एक ही चीज है, electrical switches and handles of various utensil, cooker का हैंडल बनाने में।
तो क्या चीजें हमने सीखी कि बैकेलाइट जो है वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। क्या है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है और क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है। क्या है? क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है और नोवोलैक से बनता है। किससे? नोवोलैक से बनता है। और इसका यूज जो है कंघी बनाने में, फोनोग्राफ रिकॉर्ड और इलेक्ट्रिकल स्विचेस जो अपन पंखा ऑन करने के लिए यूज करते हैं उसमें यूज होता है। तो क्या इतनी बात समझ में आई? बिल्कुल सर समझ में आ गई है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखना होता क्या है कि उसी में क्या हो जाता है कि ऊपर वाली सीरीज में, ऊपर वाली सीरीज में जो नोवोलैक था, ये नोवोलैक था, ये नोवोलैक है, इसमें क्या हो जाता है जो नीचे O H C H two होता है ना, तो वो एच और ओ एच लेके निकल जाता है। यहाँ पे जो ओ एच था वो एच ओ एच लेके निकल गया, तो ये क्रॉस लिंक्ड बना लिया। देखो क्रॉस लिंक्ड बना लिया, इसे ही क्या बोलते हैं? बैकेलाइट। क्या बोलते हैं? बैकेलाइट बोलते हैं। चलो आगे याद रखते हैं, बहुत खूबसूरत नाम है मेलामाइन फॉर्मेल्डिहाइड polymers. मेलामाइन के बारे में पहले ध्यान से समझ लो, इसमें कई बार सवाल पूछेंगे। जेई एडवांस 2013 में पूछा था कि मेलामाइन में कितने लोन पेयर है। तो मेलामाइन में अगर तुमको नाइट्रोजन नहीं पता चलेगा मेरे भाई तो तुम बता नहीं पाओगे, क्योंकि मैंने उस टाइम दिया था जेई, तो 6 लोन पेयर होते हैं। अगर आपसे कोई पूछे बेसिसिटी इसकी ज्यादा होगी, इन तीनों की ज्यादा होगी या फिर इन तीनों की, तो बेटा जो डी लोकेलाइज्ड होगा उसकी बेसिसिटी कम होगी लोकेलाइज्ड वाले से। तो लोकेलाइज्ड कौन है? ये वाले लोकेलाइज्ड हैं लोन पेयर, तो इनकी बेसिसिटी ज्यादा होगी। चलो ये तो बात हो गई जीओसी की। आप पॉलीमर पे चलते हैं। कह रहा है कि melamine formaldehyde polymer is formed by the condensation polymerization of melamine and formaldehyde. यानी कि मेलामाइन को जब फॉर्मेल्डिहाइड के साथ हीट करोगे मेरे भाई तो क्या फॉर्म होगा? तो आपको रेजिन फॉर्म होगा, रेजिन इंटरमीडिएट। और उसी का पॉलीमराइजेशन कराते हैं, बार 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 उसी यूनिट को हम रिपीट करवाते हैं, तो अपने आप को मेलामाइन पॉलीमर मिलेगा। क्या मिलेगा? मेलामाइन पॉलीमर मिलेगा। यानी कि ऐसा भी रिएक्शन पूछ सकता है, ए प्लस बी गिव्स, यहां पे बोल दे सी, और सी गिव्स पॉलीमराइजेशन कर दे और बोल दे कि मेलामाइन पॉलीमर बन रहा है, मेलामाइन पॉलीमर बन रहा है। अगर ट्विस्ट करना चाहे सवाल को तो ए बी और सी पूछ लेगा, तो ए हो जाएगा मेलामाइन फॉर्मेल्डिहाइड और ये हो जाएगा रेजिन इंटरमीडिएट। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं आप लोग? ठीक है। Samaira Gupta good morning, Suman Kumari Patel sir, ठीक है। क्या मेरी बातें समझ में आ रही है आप लोगों को? आगे बढ़ें।
It is used in, ध्यान से समझना, it is used in manufacture of unbreakable crockery. ये बहुत इंपॉर्टेंट, अनब्रेकेबल क्रॉकरी के लिए यूज किया जाता है मेलामाइन फॉर्मेल्डिहाइड। उसको लिखा है write the names of monomers of following polymers. बताओ क्या ये नाइलॉन सिक्स सिक्स है? चलो नाइलॉन सिक्स सिक्स का बताओ मोनोमर्स क्या है, मैं बता दे रहा हूं। क्या ये नाइलॉन सिक्स है और क्या ये टेफ्लॉन है? बताओ फटाक से, बताओ फटाक से क्या मोनोमर होगा नाइलॉन सिक्स सिक्स का, बताओ फटाक से कमेंट करके। अरे यार सिर्फ देखोगे तो कैसे समझ में आएगा, पॉलीमर है मेरे भाई, बताना तो पड़ेगा। एडिपिक एसिड प्लस हेक्सामिथाइल डाइअमीन, ठीक है, अंशिका का ठीक है। दूसरा बताओ, नाइलॉन सिक्स कैप्रोलैक्टम, नीलोत्पल भी बोल रहे हैं hexamethyl diamine with adipic acid. Soman Sharma का भी सही है, डॉली रानी का भी सही है, पटेल सर का भी सही है, अभय सिंह दूसरे का जवाब दे रहे हैं कैप्रोलैक्टम। तीसरे का होगा टेट्राफ्लोरो इथीन, टेट्राफ्लोरो इथीन। चलो आगे बढ़ते, ध्यान समझना, कह रहा है कि कंडेंसेशन है एडिशन है। देखो टेरिलीन और बैकेलाइट, पॉलीथीन, टेफ्लॉन, ये दोनों तो एडिशन है और ये दोनों कंडेंसेशन, ये दोनों कंडेंसेशन है, ये दोनों एडिशन है, क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड है। आओ को पॉलीमराइजेशन समझते हैं। Copolymerization is a polymerization reaction in which a mixture of more than one monomeric species, ये मैं बता चुका हूं, form a copolymer. The copolymer can be made not only by the chain growth polymerization but the step growth, यानी कि चेन ग्रोथ स्टेप ग्रोथ दोनों बना सकते हैं, यानी कि कोपॉलीमराइजेशन होमोपॉलीमराइजेशन ये दोनों के अंदर आएंगे। ऐसा नहीं कह सकते कि आप देखो एडिशन के अंदर आएंगे या फिर कंडेंसेशन के अंदर आएंगे, ऐसा कहना गलत होगा, इसने लिखा हुआ है साफ साफ। Also it contains multiple units of each monomers used in same polymerization chain. ठीक है, ये चीज मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं पहले। जैसे ये इसको देख लो, ब्यूटाडाइन प्लस स्टायरीन, क्या वो पीछे आ गया क्या? नहीं, सही तो है। ये देखो अलग अलग, ये ए है, ये बी है, ये A B A B type का बन गया। देखो A B A B A B, इस टाइप का पॉलीमर बन गया। तो इसे क्या बोलेंगे? कोपॉलीमर बोलेंगे। Copolymers have properties quite different from homopolymers. For example, butadiene styrene copolymers is quite tough and is a good substitute for natural rubber. ठीक है, मैंने आपको पहले ही मंत्र दिया है, ब्यूटाडाइन जहां भी आए उसे क्या बोलोगे? नेचुरल रबर बोलोगे। क्या बोलोगे? नेचुरल रबर बोलोगे कि क्या बोलोगे बेटा? रबर बोलेंगे। नेचुरल रबर क्या है उसे हम बात करते हैं, अभी बात करेंगे। It is used for the manufacture of auto tyres, और floor tiles, footwears, components, cable insulation ETC. ठीक है, यूज होगा, ये आप याद कर लेना, ध्यान समझना। नेचुरल रबर क्या है, सबसे अच्छी बात ध्यान से समझना। नेचुरल रबर क्या है? Rubber is a natural polymer and possesses elastic properties. Elastic से याद आए, ये इलास्टोमर होंगे। क्या होंगे? इलास्टोमर होंगे, ठीक है। It is also termed as elastomeric polymer. In elastomeric polymers the polymer chains are held together by the weak intermolecular forces. यानी कि ऐसा पॉलीमर जिनके बीच इंटरमोलिकुलर फोर्सेस वीक हो, खींच लें तो ऐसे आ जाएं। पहले ऐसे थे, खींचने पे ऐसे आ जाएं, अब ऐसा भी नहीं कि खींच लो टूट जाए। तो जैसे देखो रबर, रबर खींचता क्यों है? क्योंकि उनके बीच, अ, जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वीक है। ये क्यों नहीं खींचता है? क्योंकि इनके पास स्ट्रांग है। हो सकता है कि ये थर्मोसेटिंग का हो, तो ये तो बिल्कुल बहुत स्ट्रांग होगा। तो बात आप समझ रहे हैं, तोड़ेंगे नहीं, परेशान ना हो। These weak binding forces permitted the polymer to be stretched if free cross-link introduced in between the chains. कोई मतलब नहीं। अब आओ ध्यान से समझते हैं। नेचुरल रबर में भी consider as a linear polymer of isoprene. Cis isoprene ऐसा बोले, is called as cis one comma four polyisoprene. ये गजब की बात है। ये गजब की बात क्यों है कि यही जानना है मेरे भाई। देखो ये सिस कॉन्फ़िगरेशन, देखो ध्यान से, ये सिस कॉन्फ़िगरेशन है और ये सिस कॉन्फ़िगरेशन है। अगर यही कॉन्फ़िगरेशन ट्रांस हो जाएगा, क्या हो जाएगा? ट्रांस हो जाएगा। ध्यान से सुनना, अगर यही कॉन्फ़िगरेशन ट्रांस हो जाएगा, अभी तो देखो cis one comma four, cis one comma four polyisoprene, जिसका मोनोमर होता है आइसोप्रीन। आइसोप्रीन कैसे लिखते हैं हम? C H two double bond C H, C H double bond C H two, यहाँ पे एच हटा दो, यहाँ पे लगा दो सी एच थ्री। इसे बोलते हैं हम लोग two methyl one comma three butadiene, जिसे हम आइसोप्रीन बोल रहे हैं। अगर इसका कॉन्फ़िगरेशन ट्रांस हो जाए तो कमेंट करके बताओ क्या बनेगा। सोमन, सोनम शर्मा ने पहले ही कमेंट कर दिया है गुट्टा पर्चा। सिस होने पे तो इसे हम नेचुरल रबर कहेंगे, कोई दिक्कत नहीं, नेचुरल रबर कहेंगे cis one comma four polyisoprene को। लेकिन, लेकिन अगर trans one comma four polyisoprene हो जाएगा तो उसे गुट्टा पर्चा कहेंगे। The cis polyisoprene molecule consist of various chain held together by weak van der Waals forces interaction and the has a coiled structure, thus it can be stretched like a spring and exhibits elastic property. खींच सकते हैं, स्प्रिंग की तरह स्ट्रेच हो सकता है, और इसीलिए इलास्टिक प्रॉपर्टी, यानी कि ऐसे ऐसे करोगे तो वो क्या करेगा, उनमें वेव बनेगा, जंप होगा। चलें भाई आगे बढ़ें।
ये देखो आइसोप्रीन, अभी मैंने बताया। वल्कनाइजेशन रबर क्या होता है मैं आपको बता दूं। नेचुरल रबर में ध्यान से समझना, नेचुरल रबर में हम थोड़ा सा सल्फर मिला देते हैं पांच परसेंट, अब उसको वल्कनाइज्ड करते हैं। तो वल्कनाइज करने के बाद क्या होता है, रबर स्टिफेंड हो जाता है, यानी कि टाइट हो जाता है। पहले बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी थी, अब फ्लेक्सिबिलिटी खत्म हो जाता है, उसे ही कहते हैं वल्कनाइजेशन ऑफ रबर। तो इतना ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, फिर भी मैं पढ़ दे रहा हूं। Natural rubber becomes soft at high temperature and brittle at low temperature, ठीक है, उसी को तो खत्म करना है। And shows high water absorption, water को भी एब्जॉर्ब कर ले रहा कैपेसिटी है। It is soluble in non polar solvent and is non resistant to attack by oxidising agent to improve upon these physical properties. याद रखिएगा, कभी सवाल पूछा जाए कि वल्कनाइजेशन क्यों करते हैं, तो इन्हीं प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए करते हैं जो कमियां हैं। ये process of vulcanization is carried out. This process consists of heating a mixture of raw rubber with sulfur and appropriate additive. पांच परसेंट के आसपास होता है। देखो मैं वही बता रहा था ना कि अगर sulphur in the manufacture of tyres rubber five percent of sulphur is use as cross link agent. जैसे ही अपन डालते हैं ना, तो सल्फर को डालते हैं तो सल्फर बीच में क्या आता है, दो चेन के बीच में आके जुड़ जाता है। तो पहले देखो ऐसे ऐसे थे, ऐसे ऐसे थे, लेकिन अभी क्या हो गया, ऐसे ऐसे के बीच में, ऐसे बीच में क्रॉस लिंक हो गया है। अब ये क्या हो गया कि पहले हम खींचते थे तो खींचा जाता था, लेकिन अब ये जब ज्वाइंट हो गया तो ये खींचने नहीं देगा। यानी कि बात समझ रहे होगे, अब ज्यादा इलास्टिसिटी नहीं आएगी, ना ही फ्लेक्सिबिलिटी होगी। क्या मेरी बात समझ रहे हैं? ठीक है। सिंथेटिक रबर, सिंथेटिक रबर क्या देखें, synthetic rubber is any vulcanizable rubber like polymer which is capable of getting stretched to twice its length. यानी कि क्या कर सकते हैं, इसको अपनी लेंथ से दो गुना ज्यादा खींच सकते हैं। However it returns to its original shape and size as soon as the external stretching force, मतलब यानी कि खींच के छोड़ दो तो वापस आ जाएगा। Is released. Thus synthetic rubbers are either homopolymers of one comma three butadiene derivative. ध्यान समझो, यही मैं बोल रहा था कि सिंथेटिक रबर यानी रबर की क्वालिटी में अगर आपको पहचानना हो तो ब्यूटाडाइन कहीं भी दिखे बस बोल देना रबर है, यानी कि इलास्टोमर है। और copolymers of one comma three butadiene और its derivative with another unsaturated monomers. ठीक है, अब उसी का जबरदस्त एग्जांपल है नियोप्रीन। नियोप्रीन और नियोप्रीन का मोनोमर होता है क्लोरोप्रीन। ये है क्लोरोप्रीन, ये डबल बॉन्ड तोड़ दो, ये डबल बॉन्ड तोड़ दो और यहां से ऐसी यूनिट जोड़ दो तो इसे क्या हो जाएगा, नियोप्रीन। याद रखिएगा क्लोरोप्रीन, नियोप्रीन, क्लोरोप्रीन मोनोमर है, नियोप्रीन क्या है मेरे भाई, क्या है मेरे भाई, क्या है? पॉलीमर है। एक था आइसोप्रीन, आइसोप्रीन के बारे में क्या बताया था मैंने, कमेंट करके बताइए। आइसोप्रीन क्या था? आइसोप्रीन नेचुरल, नेचुरल रबर का क्या था? मोनोमर था, नेचुरल रबर का मोनोमर था। It has superior resistant to vegetable and minerals oils. It is used for manufacturing conveyor belts, gaskets and hoses. ठीक है, देख लीजिएगा क्या चीजें हैं आप, अगर नहीं समझ में आएगा तो सर्च मार लीजिएगा। ठीक है, ठीक है। दूसरा है ब्यूना एन, तीसरा है ब्यूना एस। ब्यूना एन और ब्यूना एस क्या है देख लें। You have already studied about Buna S, पढ़ चुके हैं इन द सेक्शन 1 पॉइंट, ठीक है। Buna N is obtained by the copolymerization 1,3 butadiene and acrylonitrile. N का मतलब देखो दो चीजें बहुत पूछी जाती, पूछी गई हैं, ब्यूना एस और ब्यूना एन। एन मतलब एक्राइलोनाइट्राइल, एस मतलब स्टायरीन। तो देखो एक्राइलोनाइट्राइल के बारे में पहले बता चुका हूं, पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल बनाते समय इसको क्या करेंगे, डबल बॉन्ड तोड़ के यहां से जोड़ देंगे, इसको डबल बॉन्ड तोड़ के उधर वाले से जोड़ देंगे। तो ये देखो जो पॉलीमराइजेशन होगा, एडिशन पॉलीमराइजेशन, इसे क्या कहेंगे, ब्यूना एन कहेंगे, और ये पॉलीमर होगा किसका, रबर का। It is resistant to the action of petrol, lubricating oil and organic solvents. It is used in making oil seals, tank lining, etc. इनके यूजेस दे रखे हैं, आप बिल्कुल याद कर लीजिएगा। यूजेस जैसे दे रखे हैं वैसे एज इट इज याद रखना है, कोई मॉडिफिकेशन नहीं चाहिए इसमें, ठीक है ना। चले आगे बढ़े। चलिए बहुत खूबसूरत सवाल आ गया है। Explain the difference between Buna and Buna S, अभी मैंने बता दिया है। Arrange the following polymers increasing order of their intermolecular forces. देखो ये फाइबर है, ये क्या है, ये देखो फाइबर्स हैं, और ये देखो कैसे हैं, इलेस्टोमर है। क्या है, इलास्टोमर है। और पॉलीथीन क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। बताओ इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन फोर्स सबसे ज्यादा किसका होता है मेरे भाई, किसका होता है, सबसे ज्यादा होता है फाइबर का, यानी कि नायलॉन सिक्स सिक्स। ध्यान से समझना, ये सवाल आ सकता है NEET में, ध्यान से समझना, ऐसे ही सवाल इंटेक्स्ट के सवाल आते हैं NEET में, और इन चैप्टरों में जरूर आएगा। फिर आएगा, फिर आएगा पॉलीथीन, क्या आएगा, पॉलीथीन। देन क्या आएगा मेरे भाई, देन आएगा ब्यूना एस, क्या आएगा, ब्यूना एस। क्या मेरी बात सही है, एक बार ध्यान से देख लें, क्या सही है जवाब आप लोगों का, क्या जवाब सही है आप लोगों का, बोलिए फटाक से। Fibre, plastic, elastomer, nylon six six, polythene, Buna S, Dolly Rani का सही है।
चलो आगे बढ़ते हैं। मोलिकुलर मास ऑफ पॉलीमर आपने पढ़ा होगा, बहुत तगड़ा होता है। देखिए पॉलीमर प्रॉपर्टी या chloride their molecular mass size and structure, इसमें ज्यादा NEET में सिलेबस में है नहीं, इसलिए इस पे बात नहीं करेंगे। कैलकुलेशन करने के और तरीके होते हैं। The growth of the polymer chain during their synthesis is dependent upon the availability of the monomers in the reaction mixture. Thus the polymer sample contains chain of varying length and hence it is molecular mass is always expressed as an average. The molecular mass of polymers can be determined by chemical and physical method. देखो इसके निकालने का ना मेथड बहुत सारे हैं, वो अपने सिलेबस में है इसलिए बात नहीं करेंगे। लेकिन आप किसी भी पॉलीमर का मोलिकुलर मास एग्जैक्ट आप नहीं बता सकते, लगभग बता सकते हैं, रेंज। इसीलिए तो हमने याद किया था स्टार्टिंग में क्या होता है पॉलीमर के मास का रेंज। एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, स्टार्टिंग में हमने पढ़ा था क्या होता है रेंज, बताइए भाई। देखो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर का मतलब है कि ऐसे पॉलीमर जो अपने नेचर में अगर जमीन के अंदर जाए ना तो खत्म हो जाए। क्या हो जाए? खत्म हो जाए। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ऐसा ना हो कि आपने सालों साल मिट्टी में दबा दिया वो खत्म हुआ ही नहीं, तो अपने नेचर के लिए अच्छा नहीं है। यानी कि जो हमारे नेचर में उपस्थित हैं, ठीक है। अभय सिंह, जेसिका, सुमन, डॉली, अंशिका और शुभम, इन सभी का आंसर सही है, एक रेंज में होता है, ठीक है, उनका एवरेज लिया जाता है, ठीक है। तो इसका सबसे ज्यादा बेहतरीन एग्जांपल क्या है, चलिए मैं उस पर बात करता हूं, बाकी प्रॉपर्टीज उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये वाली लाइन याद कर लीजिएगा, aliphatic polyester are one of the important classes of biodegradable polymers, some important examples are given below, ठीक है। पीएचबीबी सबसे पहला इंपॉर्टेंट है, पीएचबीबी पॉलीब्यूटा हाइड्रोक्सी, हाँ ठीक है, बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट को बीटा हाइड्रोक्सी वैलेरेट, वैलेरेट पांच कार्बन के लिए यूज करते हैं और ब्यूटायरेट चार कार्बन के लिए। तो ये देखिए, ये अल्फा है, ये बीटा है, ये अल्फा है, ये बीटा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार कार्बन है तो ब्यूटायरेट यूज किया, यहाँ पे कितने कार्बन है, पांच है तो वैलेरेट यूज किया। अब इनको मिला दीजिए, ध्यान से समझना, इनको मिलाओगे तो ऐसा नहीं कि कोई कुछ भी जुड़ जाएगा ना। It is obtained by the polymerization of 3-hydroxybutanoic acid and 3-hydroxypentanoic acid, used in specialty packaging, orthopedic devices and in the controlled release of drugs. PHBB undergoes bacterial degradation in the environment. इनको हम लोग आर्थोपेडिक में भी यूज करते हैं। कई बार आपने सुना होगा कि आपने आ, ऐसे टांका लगाया कि वो गल गया, या हड्डियों में ऐसी चीज लगाई कि वो गल गया।
Sir please doubt clear करें। ब्यूना एन, ब्यूना एन में बेटा डबल बॉन्ड है और वो एडिशन पॉलीमर है, डबल बॉन्ड के अराउंड। तो बेटा क्या हो जाएगा, यहां से देखो, यहां से क्या हो जाएगा कि इसका, इसका H जो होगा ना, इसके OH के साथ निकल जाएगा, तो ये थोड़ा सा टिल्ड हो जाएगा। टिल्ड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये वाला OH तो उधर है, नीचे C H three, C double bond O, O का एक लिंकेज आएगा, तो इसे हम पीएचबीबी बोलेंगे। क्या बोलेंगे? पीएचबीबी। तो पीएचबीबी क्या ध्यान रख लें, क्या है भाई, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है। कैसे बनता है? थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड और थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक एसिड, जिसे हमने बोला बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटायरेट और बीटा, बीटा हाइड्रोक्सी वैलेरेट। ठीक है, थक गया यार मैं। Nylon two nylon six, it is an alternating polyamides copolymers of glycine, ठीक है, and amino caproic acid N H two C H two five C H. देखना N H two C H two C H plus N H two C H two five C H. यहां से देखो एक एच निकाल दो, यहां से ओ एच निकाल दो, यानी कि एमाइड लिंकेज आएगा। क्या आएगा? एमाइड लिंकेज आएगा। यानी कि मैं ऐसा लिख सकता हूं N H C H two C double bond O N H C H two five C double bond O, ऐसे कर। देखो क्या ये नायलॉन टू नायलॉन सिक्स है कि नहीं है? देखो दो कार्बन इधर हैं और छह कार्बन इधर हैं, एमाइड लिंकेज है इसीलिए नायलॉन नाम है, और दो कार्बन इधर दो कार्बन उधर, छह कार्बन उधर हैं। ठीक है, भेज देंगे, रोज क्लास होगी, परेशान ना हो, कल भी क्लास होगी मेरी। तो नायलॉन टू नायलॉन सिक्स क्यों बना समझ में आया? नायलॉन बोला क्योंकि एमाइड लिंकेज है, दो कार्बन छह कार्बन, इसलिए नायलॉन टू नायलॉन सिक्स बोला। ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, चले आगे बढ़ते हैं। पॉलीमर ऑफ कमर्शियल इंपॉर्टेंस, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इससे भी सवाल कई बार पूछे जाते हैं। आओ देखो, पॉलीमर का नाम है पॉलीप्रोपीन, तो मोनोमर क्या हो जाएगा? प्रोपीन, बहुत आसान है। तो प्रोपीन कैसे होता बाबू? C H two double bond C H C H three. देखो इसको तोड़ दो, ऐसे इसको तोड़ दो डबल बॉन्ड को और जोड़ दो, देखो बन गया, स्ट्रक्चर हो गया। यूजेज क्या है? Manufacturers of ropes, toys, pipes. ठीक है, अगर आप यूजेज याद कर लोगे तो रिस्क नहीं रहेगा। वैसे यूजेज याद करने की जरूरत नहीं है, एग्जाम्पल बहुत जरूरी है कि कौन सा पॉलीमर किस कैटेगरी में आता है, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे सवाल पूछा गया पिछले दस सालों में। पॉलीस्टाइरीन तो क्या हो जाएगा? स्टाइरीन। अभी आपको बताया था ऐसे होता है बेंजीन पे, ध्यान समझना।
C H double bond C H two, तोड़ दो जोड़ दो, इसको तोड़ दो उधर जोड़ दो, तो क्या यूज होता है? As insulator, wrapping material, manufacture of toys, radio and television cabinet. जो टीवीओ का कैबिनेट बनाया जाता ना, रेडियो का कैबिनेट आपने ब्लैक ब्लैक कलर में देखा होगा, उसमें यूज किया जाता पॉलीस्टीरीन को। एक होता पीवीसी, पीवीसी पाइप आपने पढ़ा होगा, तो पाइप में बहुत ज्यादा यूज होता है। विनाइल क्लोराइड, तो विनाइल क्लोराइड कैसे होता है? C H two double bond C H और सी एल, यहां से देखो डबल बॉन्ड तोड़ दो जोड़ दो। मैन्युफैक्चर ऑफ रेन कोट्स, ठीक है, रेन कोट जो अपन पहनते हैं, हैंडबैग्स में ठीक है, विनाइल फ्लोरिंग में ठीक है, वाटर पाइप्स में आपने देखा होगा व्हाइट कलर की पाइप्स होती है जिसे हम लोग पीवीसी कहते हैं। बेटा श्रेया स्ट्रक्चर भी याद करना, जितना एनसीईआरटी में स्ट्रक्चर है सब याद करना है, क्योंकि कई बार पूछा है कि किस नाइलॉन सिक्स सिक्स का स्ट्रक्चर क्या होगा, तभी तो याद करवा रहा हूं। नाइलॉन टू सिक्स का स्ट्रक्चर क्या होगा, तभी तो याद करा रहा हूं मेरे भाई। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो क्या बोल रहा हूं मैं? चले आगे बढ़े। तीसरा है urea formaldehyde resin. Urea formaldehyde का अभी हमने पॉलीमर पढ़ा था, वो इस तरीके से बनेगा, for making unbreakable cups and laminated sheet, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। ग्लिप्टल, ग्लिप्टल कैसे बनता है? आपने देखा होगा कि हमने टेरिलीन या डेक्रॉन बनाया था, तो वो भी ऐसे ही बनता है। ये थैलिक एसिड ले लो, थैलिक एसिड और साथ में ले लो क्या मेरे भाई, इथाइलिन ग्लाइकॉल दिया तो है, इथाइलिन ग्लाइकॉल और थैलिक एसिड ले लो। थैलिक एसिड ले लोगे तो क्या हो जाएगा, यहां से हो जाएगा। और टेरिलीन क्या था, वो, वो पैरा पे था, यहां यहां पे था, ठीक है ना। Manufacture of paints and lacquers, paints और लैक्वर्स बनाने के लिए। बैकेलाइट अभी हमने पढ़ा, फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, ये बनेगा नोवेलैक की फिर से रिएक्शन करवा के, for making combs, electrical switches, handles and utensils and computer disc, ठीक है। तो ये लाइन आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। ये जो समरी है इसमें पढ़ लीजिएगा, समरी वो अपने चैप्टर में जो समरी हमने पढ़ा था उसी का समरी है। तो चलिए अब सेशन शुरू होता है कि आपने अगर पढ़ लिया है तो मैं इसमें से कुछ चीजें पूछूंगा, आपको बताना पड़ेगा, ठीक है ना। तो क्या आप लोग रेडी हैं बताने के लिए? आप लोग रेडी हैं बताने के लिए? चलिए चलिए बताइए, नाइलॉन सिक्स, नाइलॉन सिक्स सिक्स और नाइलॉन टू सिक्स और नाइलॉन सिक्स टेन। चलिए आपने कहा सिक्स टेन तो पढ़ाया नहीं, फिर भी पूछ सकता हूं। चलिए पहला सवाल है नाइलॉन सिक्स का, नाइलॉन सिक्स का मोनोमर बताओ और वो किस टाइप का पॉलीमर है।
कल बेटा पीवाईक्यू करेंगे हम लोग, कल बेटा हम लोग पीवाईक्यू करेंगे। क्या करेंगे? पीवाईक्यू करेंगे, कान खोल के सुन लीजिएगा। बताइए बताइए भाई, जवाब ही नहीं आ रहा किसी का। चलिए अंशिका, नीलोत्पल, ठीक है ठीक है, सभी का जवाब है कि सर कैप्रोलैक्टम से बनता है, तो कैप्रोलैक्टम का स्ट्रक्चर मैं बना दे रहा हूं, सी डबल बॉन्ड ओ, एक दो तीन चार पांच, नहीं नहीं छह कार्बन होता, तो एक कार्बन और होगा, ठीक है। इसे बोलते हैं कैप्रोलैक्टम। क्या बोलते हैं? कैप्रोलैक्टम। नायलॉन सिक्स सिक्स का बताओ, नायलॉन सिक्स सिक्स का बताओ, नायलॉन सिक्स सिक्स का क्या होगा? हेक्सा, हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन और एडिपिक एसिड, हेक्सामिथाइलिन डाइअमीन और एडिपिक एसिड, हेक्सामिथाइलिन और डाइअमीन और एडिपिक एसिड, ठीक है। नायलॉन टू सिक्स, नायलॉन टू सिक्स का बताइए फटाक से। जेसिका, सुमन, श्रेया, इन सभी का आंसर सही है। नायलॉन टू सिक्स का बताइए। ग्लाइसिन और साथ में क्या हो जाएगा? Caproic, amino caproic acid, amino caproic acid, ठीक है। और नायलॉन सिक्स और टेन का बताइए, नायलॉन सिक्स टेन, नायलॉन सिक्स टेन का बताइए फटाक से।
हाँ ठीक है, पीयूष कुमार कह रहे हैं नॉट इन सिलेबस, ठीक है। बस हेक्सा डाई मिथाइल एमीन के साथ साथ क्या लगना, सिबेसिक एसिड, देख लो कहीं आ जाए, जरूरी नहीं है कि आउट ऑफ सिलेबस है तो नहीं देखना। सिबेसिक एसिड, जो एडिपिक एसिड था ना, वहां पे लिख लेना सिबेसिक एसिड, सिबेसिक एसिड जिसमें 10 कार्बन होते हैं। <coughs> ठीक है, ठीक है, चलिए, तो उम्मीद करता हूं पहली बार सुने हैं, कोई बात नहीं, सुनते रहिएगा। तो उम्मीद करता हूं कि थोड़ी बहुत चीजें समझ में आई होंगी। आपको क्या करना है, आपको एक पेज लेना है, उस पर शॉर्ट नोट्स बनाना है, और जितनी एनसीईआरटी की लाइन हमने बताई है, इंपॉर्टेंट जो लग रहा है आपको कि ये लिखना चाहिए वो लिख लीजिए, शॉर्ट नोट्स बनाइए, वही बार बार रिवाइज करते रहिए। ये, ये चीजें पूछिए, डाउट क्या पूछिए। ये चैप्टर्स ऐसे हैं जिनको आप बार बार पढ़ोगे तो ही आपका रिकॉलेशन होगा, यानी कि बार बार पढ़ने से चीजें बहुत अच्छी हो जाएंगी। ठीक है, पूछिए क्या डाउट है, कोई डाउट नहीं है। चलिए, थैंक यू, शुक्रिया, फिर मिलेंगे। बाकी कोई दिक्कत होगा तो वीडियो में कमेंट कर दीजिएगा। श्रेया जी, स्ट्रक्चर याद कैसे रखना, स्ट्रक्चर बनाना सीख लीजिए। डबल बॉन्ड तोड़ के जोड़ते हैं, और अगर आपको बाई फंक्शनल ग्रुप दे रखा है तो उसमें H two O molecule maximum में निकालते हैं, कई कई बार एन एच थ्री भी निकलता है, तो अल्कोहल भी निकलता, बट एच टू ओ अपने में सिलेबस में निकल रहा तो एच टू ओ निकाल के बना लो, ठीक है ना। चलिए ठीक है, थैंक यू, शुक्रिया, फिर मिलेंगे, थैंक यू। पढ़ते रहिए भाई आप लोग।